Hello everyone, welcome to Exam Plus Academy. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारे last 6 मंथ यानी कि अक्टूबर से मार्च तक के हमारे last 6 मंथ के banking and financial awareness के क्वेश्चंस। हम इसमें डिस्कस करेंगे हमारा last 6 month banking and financial awareness. और ये जो वीडियो होगी ये बायलिंगुअल होगी, यानी कि ये आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेगी। आपको क्वेश्चन, ऑप्शन एंड कंटेंट जो होगा आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मिलेगा। और इस वीडियो की कंप्लीट PDF फाइल आप लोग नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। और आप लोगों को कोई स्पेसिफिक हमारे करंट अफेयर्स या फिर banking awareness वीडियो देखने हैं तो मैंने अपने चैनल पे जो प्लेलिस्ट है वो अपडेट कर दी है। आप लोग उस पर जाके banking awareness, current affairs या हमारे स्टैटिक बैंकिंग के जो वीडियोस हैं वो जाके आप लोग देख सकते हैं। वो मैंने अपडेट कर दिया है हमारा प्लेलिस्ट। और ये वीडियो जो है वो मैंने टॉपिक वाइज कवर किया है इस वीडियो को। जैसे कि आपको कोई स्पेसिफिक टॉपिक पढ़ना है, इसमें आपको RBI न्यूज़ पढ़ना है, और जैसे कि आपको जीडीपी प्रेडिक्शन है, Loans एंड एग्रीमेंट है, अगर कोई आपको ये टॉपिक वाइज ही पढ़ना है तो मैंने आपको स्पेसिफिक टॉपिक वाइज ही वीडियो बनाया है, जिसमें आप कोई स्पेसिफिक टॉपिक पे नीचे जो डिस्क्रिप्शन में उसके आगे टाइमलाइन मेंशन है उस पर क्लिक करके उस टॉपिक को पढ़ सकते हैं। तो याद रखिएगा ये हमारी last 6 मंथ की जो banking and financial awareness video है ये आपको टॉपिक वाइज भी मिलेगी और ये आपको बायलिंगुअल भी मिलेगी। तो और इसका जो कंप्लीट PDF है आप लोग नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स ये जो last 6 month current affairs video है हमारा, ये हमारे 7 पार्ट में आया है। ये आपके आने वाले जितने भी एग्जाम्स में करंट अफेयर्स पूछा जाता है उन सब एग्जाम्स के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। ये हमारे 7 पार्ट का वीडियो है, पार्ट 1 से लेके पार्ट 7 तक। और ये भी हमारा करंट अफेयर्स के साथ साथ हमने इसमें स्टैटिक जीके भी कवर किया है। और ये भी वीडियो आपको हमारा बायलिंगुअल ही मिलेगा, इसमें आपको कंटेंट भी मिलेगा और अगर आपके एग्जाम्स जितने भी हैं जिनमें पूछा जाता है उनके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेगा। और इस वीडियो का भी जो PDF है आप लोग नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का हमारा सेशन, जिसमें हम डिस्कस करेंगे हमारे Chapters. तो हमारे जो Chapters हैं वो आपको मेंशन है यहाँ पे। ये Chapters में जैसे फर्स्ट जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा RBI in News, यानी कि RBI Circular. सेकंड है हमारा bank in news, other financial news, जो टॉपिक वाइज जो मैंने कदम, जो मैंने, मैंने कवर किया है। और बाद में आप लोगों को कुछ डिमांड रहती है एग्जाम्स के टाइम पे, जैसे मैं आपका जीडीपी प्रेडिक्शन है, Loans एंड प्रोजेक्ट्स है, इस पर आप स्पेसिफिक वीडियो बनाइए। तो याद रखिएगा मैं जो last 6 मंथ का वीडियो बनाती हूँ उसमें मैंने सब कुछ कवर किया है। इसमें आप जीडीपी प्रोडक्शन भी देख सकते हैं, Loans एंड प्रोजेक्ट्स भी देख सकते हैं, Index, Ranking, अपॉइंटमेंट, ये सारे ही टॉपिक जो है मैंने कवर किए हैं हमारे last 6 मंथ में। आप इस पे जाके देखिए, आपको सब कुछ इसमें मिलेगा इसी हमारे last 6 मंथ वीडियो में। और जो वीडियो है ये PDF जो मैंने दिया है आपको, ये पे, जो नंबर वाइज है, पेज नंबर इसके अकॉर्डिंग दिया है। तो जो कंप्लीट PDF आप लोग डाउनलोड करेंगे वो आपको 472 यानी कि चार सौ पेज का आपको PDF है। और ये जो टॉपिक है इनके आगे ये पेज नंबर मेंशन किया गया है, जैसे थ्री टू एटी टू, ये इस पेज नंबर से इस पेज नंबर तक इसमें क्वेश्चन जो है वो मेंशन है। तो आपको कंप्लीट PDF मिलेगा जिसके कितने पेज होंगे, फोर सेवेंटी टू, चार सौ बहत्तर पेज का कंप्लीट PDF आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं हमारे last 6 मंथ का banking and financial awareness. और याद रखिएगा ये आपको बायलिंगुअल मिलेगा, कंटेंट के साथ मिलेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में, ऑप्शंस भी और क्वेश्चंस भी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। हमारा जो आज का पहला टॉपिक है वो है हमारा RBI in news. RBI in news जो हमारा पहला टॉपिक है, इसमें हम क्या-क्या कवर करेंगे? इसमें हम कवर करेंगे RBI circulars, banking licence, fine imposed on banks, RBI guidelines और RBI Kehta Hai. ये सभी जो टॉपिक हैं हम कवर करेंगे किसमें, RBI in News में, हमारे last 6 मंथ के। तो ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है आज का, where is the Reserve Bank Innovation Hub located, यानी कि RBIH। तो RBIH का फुल फॉर्म कभी एग्जाम्स में पूछा जाए तो इसका फुल फॉर्म है Reserve Bank Innovation Hub, RBIH का फुल फॉर्म है। तो क्वेश्चन में पूछा गया है Reserve Bank Innovation Hub RBIH कहाँ स्थित है, ये पूछा गया है क्वेश्चन में। तो ये कहाँ पे स्थित है, ये है बेंगलुरु में। बेंगलुरु में स्थित है RBIH, यानी कि Reserve Bank Innovation Hub. RBI Governor Shaktikanta Das inaugurated the Reserve Bank Innovation Hub in Bengaluru on Thursday, which was established with a rupees 100 crore initial capital contribution to foster and nurture financial innovation. According to the central bank, the hub and independent board with Snapati Kris Gopal Krishna as chairman and other notable people from industry and academics as members. यानी कि RBI गवर्नर शक्तिकांत दास ने गुरुवार को RBIH का उद्घाटन किया है, जिसे वित्तीय नवाचार को बढ़ावा देने और प्रोत्साहित करने के लिए 100 करोड़ रुपए के प्रारंभिक पूंजी योगदान के साथ स्थापित किया गया था। केंद्रीय बैंक के अनुसार हब के पास एक स्वतंत्र बोर्ड है जिसमें क्रिस गोपाल कृष्णन अध्यक्ष और अन्य उल्लेखनीय लोग उद्योग और शिक्षाविदों के सदस्य के रूप में इसमें शामिल हैं। तो किसकी बात हो रही है यहाँ पे, RBIH की। तो रिजर्व बैंक इनोवेशन हब इसका फुल फॉर्म है, इस पिक्चर में भी मेंशन है। और ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये बेंगलुरु में लोकेटेड है। अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग दिए गए हैं आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया है। तो आप जरूर पढ़िए इस पॉइंट्स को, वीडियो को पॉज करके पढ़िए या फिर आप PDF डाउनलोड करके पढ़िए, लेकिन लाइन बाय लाइन वो जो कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड कराती हूँ उसको जरूर पढ़िए। जिसको जो भी लैंग्वेज सुटेबल है वो उस लैंग्वेज में पढ़िए, क्योंकि कंटेंट से काफी ज्यादा क्वेश्चन जो प्रीवियस बैंक एग्जाम्स हुए हैं, जो मेरे प्रोवाइड कराए गए कंटेंट से पूछे गए हैं, और आगे भी जो एग्जाम्स होंगे उनमें भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो काफी डीप में पूछे जाते हैं, इसलिए आप लोग कंटेंट को जरूर पढ़िए, वीडियो को पॉज करके पढ़िए, चाहे आप PDF डाउनलोड करके पढ़िए, लेकिन लाइन बाय लाइन कंटेंट को जरूर पढ़िए। ये मैं आपको हमेशा बोलती हूँ, आपको हर वीडियो में बोलती हूँ, ठीक है। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI has launched a 24/7 helpline for digital payments. What is the name of this initiative? यानी कि RBI ने डिजिटल भुगतान के लिए 24/7 हेल्पलाइन शुरू की है, इस पहल का नाम क्या है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इस पहल का नाम क्या है? इसका नाम है Digi Saathi. Option A is the right answer. Digi Saathi इस पहल का नाम है जो RBI ने डिजिटल भुगतान के लिए 24/7 हेल्पलाइन शुरू की है। RBI has launched two initiatives related to digital payments. One is UPI 123 Pay, which provides a UPI payment facility on features phone, and the second is Digi Saathi, which is a 24/7 helpline for digital payments. यानी कि RBI ने डिजिटल भुगतान से संबंधित दो पहल शुरू की हैं। एक है यूपीआई 123 पे, जो फीचर फोन पर यूपीआई भुगतान सुविधा प्रदान करता है, और दूसरा डिजी साथी है जो डिजिटल भुगतान के लिए 24/7 हेल्पलाइन है। यूपीआई 123 पे फीचर फोन के उपयोगकर्ता को भुगतान करने के लिए यूपीआई का उपयोग करने का विकल्प भी प्रदान करेगा, और इसके लिए यूपीआई 123 पे वर्तमान में फीचर फोन के उपयोगकर्ताओं को यूपीआई भुगतान करने के लिए 4 विकल्प भी प्रदान करता है। तो याद रखिएगा क्या नाम है इस पहल का, इसका नाम है डिजी साथी, जो RBI ने डिजिटल भुगतान के लिए 24/7 हेल्पलाइन शुरू की है। और अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी मैंने आपको दिए हैं जो आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं या PDF डाउनलोड करके आप लोग हमारा देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, What was the rank of the Reserve Bank of India in terms of buying gold among the world's central banks in 2021? यानी कि 2021 में दुनिया के केंद्रीय बैंकों में सोना खरीदने के मामले में भारतीय रिजर्व बैंक का रैंक क्या था, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि दुनिया के केंद्रीय बैंक, यानी कि जितने भी दुनिया में सेंट्रल बैंक है, केंद्रीय बैंक है, उसमें सोना जो खरीदा है उसमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की रैंक क्या थी हमारे RBI की 2021 में। तो RBI की इसमें सेकेंड रैंक थी। कितनी थी? सेकेंड रैंक थी RBI की इसमें। The largest buyer, the Central Bank of Thailand, bought 90 metric tons of gold while RBI bought 77.5 metric tons, taking its total gold reserve to 754.1 tons at the end of December 2021. यानी कि जो सबसे बड़ा खरीदार है सेंट्रल बैंक ऑफ थाईलैंड है, जिसने 90 मीट्रिक टन सोना खरीदा है, जबकि RBI ने दिसंबर 2021 के अंत में अपने कुल सोने के भंडार को 754.1 टन तक ले जाते हुए 77.5 मीट्रिक टन खरीदा है। तो अगर क्वेश्चन इस तरीके से आए कि इस रैंक में वन किसका नाम है, रैंक वन में कौन सा देश है, तो रैंक वन में है सेंट्रल बैंक ऑफ थाईलैंड। याद रखिएगा रैंक वन में जो दुनिया भर में सोना खरीदने में रैंक वन में है सेंट्रल बैंक ऑफ थाईलैंड, और RBI की इसमें सेकंड रैंक है और सेंट्रल बैंक ऑफ थाईलैंड ने 90 मीट्रिक टन सोना खरीदा है और RBI ने 77.5 मीट्रिक टन सोना इसमें खरीदा है। अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हैं इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग, इनको आप देख सकते हैं, इंपॉर्टेंस है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। बात कर लेते हैं हम वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की। तो वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के सीईओ कौन है? डेविड टैट, और उसका हेडक्वार्टर है लंदन यूके में और फाउंडेड इन 1987, प्रेसिडेंट है केल्विन डसिंकी। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? यहाँ पे बात हो रही है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है RBI has recently stopped Paytm Payments Bank Limited from onboarding new customers under which section of which RBI Act? यानी कि RBI ने हाल ही में पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड को RBI अधिनियम की किस धारा के तहत नए ग्राहकों को शामिल करने से रोक दिया है? तो किस एक्ट के तहत पूछा गया है, एक्ट कौन सा है? तो वो है सेक्शन 35 ए। कौन सा है, क्या धारा है? ये धारा है section 35 A is the right answer. RBI has directed Paytm Payments Bank Limited to stop the onboarding of new customers with immediate effect. The bank has also been directed to appoint an IT audit firm to conduct a comprehensive system audit of its IT system. The RBI took the decision exercise of its power under section 35A of the Banking Regulation Act 1949, यानी कि RBI ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड को तत्काल प्रभाव से नए ग्राहकों की ऑनबोर्डिंग को रोकने का निर्देश दिया है और बैंक को अपने IT system का व्यापक सिस्टम ऑडिट करने के लिए एक आईटी ऑडिट फर्म नियुक्त करने का भी निर्देश दिया गया है। RBI ने Banking विनियमन अधिनियम 1949 की धारा 35 ए यानी कि section of 35 A of the banking regulation act 1949 के तहत अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हुए ये निर्णय लिया है। तो याद रखिएगा RBI ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड को तत्काल प्रभाव के नए ग्राहकों की ऑनबोर्डिंग करने से के ऑनबोर्डिंग को रोकने का निर्देश दिया है। और किस एक्ट के तहत दिया है? तो section 35 A of the banking regulation act 1949 के तहत।
अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख सकते हैं आप लोग, ये दिए गए हैं। बात कर लेते हैं हम यहाँ पे chairman of Paytm payments bank limited, तो कौन है? विजय शेखर शर्मा। और एमडीसीओ कौन है पेटीएम पेमेंट्स बैंक के? वो है सतीश कुमार गुप्ता। हेडक्वार्टर है इसका नोएडा, उत्तर प्रदेश में। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? यहाँ पे बात हो रही है पेटीएम पेमेंट्स बैंक की। तो ये काफी न्यूज में रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए आप इसको देख के जरूर जाइए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है Be Aware is a booklet featuring modus operandi of financial frauds. The booklet has been released by which organization? यानी कि Be Aware वित्तीय धोखाधड़ी के तौर तरीकों की एक पुस्तिका है। इस पुस्तिका किस संगठन के द्वारा जारी की गई है, ये क्वेश्चन में पूछा है। तो जो बुकलेट है इसका क्या नाम है? Be aware. Be aware जो है ये बुकलेट है, ये किसके द्वारा लॉन्च की गई है? ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च की गई है। राइट आंसर इसका हो जाएगा RBI. RBI has launched a booklet name Be Aware. Question different तरीके से भी आ सकता है कि बुकलेट का क्या नाम है जो RBI ने लॉन्च की है, वो है बी अवेयर। और अगर पूछा है किस इंस्टीट्यूट ने लॉन्च किया है, किस ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है, तो वो किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। तो RBI has launched a booklet name Be Aware which features common modus operandi used by fraudster and precautions to be taken while carrying out various financial transactions. यानी कि RBI ने बी अवेयर नाम की एक पुस्तिका लॉन्च की है जिसमें धोखेबाजों द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले सामान्य तौर तरीकों और विभिन्न वित्तीय लेन देन करते समय बरती जाने वाली सावधानियों को शामिल किया गया है। इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग मैंने आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं, छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, आप इनको जरूर पढ़िए, वीडियो को पॉज करके पढ़िए या फिर आप PDF डाउनलोड करके पढ़िए। बुकलेट की बात कर लेते हैं तो booklet provides a safeguard against commonly used fraudulent techniques like SIM swap, vishing, phishing, links, lottery, fake loan websites and digital apps etcetera. तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है बुकलेट के रिगार्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Reserve Bank of India has cautioned the public against carpooling app dash, यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने कारपूलिंग ऐप डैश के प्रति जनता को आगाह किया है। तो किसके, आ, किसके प्रति किया है? S ride. राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? S ride is the right answer of this question. RBI has cautioned the public against carpooling app S Ride. The caution against S Ride app stating that this firm was operating a semi-closed prepaid instrument without receiving authorization from the central bank under Pay, Payment and Settlement System Act 2007. यानी कि RBI ने कारपूलिंग ऐप एस राइड के खिलाफ जनता को आगाह किया है एसराइड ऐप के प्रति सावधानी यह बताते हुए कि यह फर्म भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के तहत केंद्रीय बैंक से प्राधिकरण प्राप्त किए बिना एक अर्धबंद प्रीपेड साधन का संचालन कर रही थी। तो इस ऐप का नाम जो है, इसका नाम क्या है? एस राइड। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कारपूलिंग ऐप एस राइड के प्रति जनता को आगाह किया है। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग, इंग्लिश और हिंदी दोनों में। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, What is the theme of Financial Literacy Week 2022 being observed by RBI in 2022? यानी कि 2022 में RBI द्वारा मनाए जा रहे वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2022 का विषय क्या है? तो इसका क्या थीम है ये क्वेश्चन में पूछा गया है। इसका थीम है गो डिजिटल गो सिक्योर। क्या थीम है इसका? Go digital go secure is the right answer. तो RBI will observe February 14 to 18 2022 as a financial literacy week. तो कब से कब तक मनाया है? 14 फरवरी से 18 फरवरी 2022 तक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मनाया है 2022 का। Has been conducted Financial Literacy Week FLW every year since 2016 to propagate financial education messages on a particular theme across the country. Bank have been advised that disseminate the information and create awareness among its customer and the general public. तो RBI ने 14 से 18 फरवरी 2022 को फाइनेंशियल लिटरेसी वीक, हिंदी में क्या बोलेंगे, वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2022 के रूप में मनाया है। और RBI ने देश भर में एक विशेष विषय पर वित्तीय शिक्षा संदेशों का प्रचार करने के लिए 2016 से हर साल वित्तीय साक्षरता सप्ताह आयोजित कर रहा है। तो ये भी क्वेश्चन में आ सकता है कि कब से RBI मना रहा है फाइनेंशियल लिटरेसी वीक। तो RBI मना रहा है 2016 से, और 2022 में कब मनाया है? तो 14 से 18 फरवरी तक मनाया है। और इसका थीम पूछा जाए तो इसका थीम है go digital go secure. Other important point इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग दिए गए हैं, आप इनको देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके या PDF डाउनलोड करके, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI has cancelled the license of People's Cooperative Bank Limited based at dash Uttar Pradesh. यानी कि RBI ने डैश उत्तर प्रदेश स्थित पीपल्स कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड का लाइसेंस रद्द कर दिया है। तो कहाँ पे बेस्ड है ये? ये कानपुर, कानपुर बेस्ड है। कौन सा बैंक की बात हो रही है? यहाँ पे बात हो रही है पीपल्स कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड की।
Reserve Bank of India has cancelled the license of People's Cooperative Bank Limited, Kanpur, Uttar Pradesh, as the bank failed to adhere the requirement of section 22, 20, 22, 28, 22 3A, 22 3B और 22 3C and 22 3D and 22 3E under section 56 the Banking Regulation Act 1949. तो RBI ने People's Cooperative Bank Limited Kanpur Uttar Pradesh का लाइसेंस रद्द कर दिया है क्योंकि बैंक जो है वो इन धाराओं की, इन धाराओं और Banking विनियम अधिनियम 1949 की धारा 56 के तहत आवश्यकताओं का पालन करने में विफल रहा है। कौन सा बैंक है? People's Cooperative Bank Limited based in Kanpur, Uttar Pradesh. इस बैंक के रिगार्डिंग भी दिए हैं मैंने आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, आप इनको जरूर देखिए। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI Governor Shaktikanta Das has recently dedicated an ink manufacturing unit Varnika in which place? यानी कि RBI गवर्नर शक्तिकांत दास ने हाल ही में एक इंक मैन्युफैक्चरिंग यानी कि स्याही निर्माण इकाई वर्णिका को किस स्थान पर समर्पित किया है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Mysore. Mysore is the right answer of this question. तो भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड BRBNML, क्या है ये? BRBNML, क्या इसका फुल फॉर्म हो जाएगा? तो इसका फुल फॉर्म है भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण private limited has set up an ink manufacturing unit named Varnika at Mysore, Karnataka with an annual ink manufacturing capacity of 1500 MT to enhance the security of banknotes. तो RBI ने भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड ने बैंक नोटों की सुरक्षा बढ़ाने के लिए 1500 मीट्रिक टन की वार्षिक स्याही निर्माण क्षमता के साथ मैसूर कर्नाटक में वर्णिका नामक एक स्याही निर्माण इकाई की स्थापना की है। तो कहाँ पे की है? ये की है मैसूर में, और इसका नाम क्या है? इसका नाम है वर्णिका। इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं, आप इसको देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके या फिर PDF डाउनलोड करके। मैं आपको फिर बोलती हूँ, आप लोग जरूर उस कंटेंट को पढ़िए जो मैं आपको प्रोवाइड कराती हूँ, क्योंकि कंटेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं एग्जाम्स में, जो प्रीवियस बैंक एग्जाम्स हुए हैं। तो इस, इस, इसके हिसाब से जो कंटेंट है ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कंटेंट को जरूर पढ़िए, लाइन बाय लाइन पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI has cancelled the license of which state Sarjerao Dada Naik Shirala Sahakari bank, यानी कि RBI ने किस राज्य के सरजेरो दादा नायक सिराला सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Maharashtra is the right answer of this question. क्या सही आंसर है इसका? महाराष्ट्र इसका सही आंसर हो जाएगा। तो RBI has cancel the licence of Sarjerao Dada Naik Shirala Sahakari bank Sangli Maharashtra as it did not have adequate capital and earning prospects. तो RBI ने इस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है क्योंकि बैंक के पास पर्याप्त पूंजी और कमा, कमाई की संभावनाएं नहीं थी। और लाइसेंस रद्द होने के साथ ही बैंक ने ने 2 मार्च को कारोबार की समाप्ति से Banking कारोबार करना बंद कर दिया है और Banking विनियमन अधिनियम 1949 की विभिन्न धाराओं का अनुपालन नहीं कर रहा है। इसके रिगार्डिंग दिए गए हैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट, आप देख सकते हैं। हम बात कर लेते हैं DICGC की। तो DICGC, DICGC का फुल फॉर्म है deposit insurance and credit guarantee corporation. ये जो भी जो मैं आपको फुल फॉर्म बोलती हूँ ये भी इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो DICGC का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Deposit insurance and credit guarantee corporation. इसके चेयरपर्सन है Michael Patra. Founded in 15 July 1978। Headquarter है इसका मुंबई महाराष्ट्र में। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? यहाँ पे बात हो रही है DICGC की। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है RBI has imposed several restrictions on Indian Mercantile Cooperative Bank Limited, Lucknow, including a cap of rupees dash on withdrawals. यानी कि RBI ने भारतीय मर्केंटाइल सहकारी बैंक लिमिटेड लखनऊ पर कई प्रतिबंध लगाए हैं जिनमें निकासी पर डैश की जो कैप है वो शामिल है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Rupees one lakh is the right answer of this question. यहाँ पे ये क्या है? कैप। तो RBI has imposed several restriction of Indian Mercantile Cooperative Bank Limited Lucknow, including a cap of rupees 1 lakh on withdrawals. The restriction came into force from the closures of business hours on January 28 to 2022. यानी कि RBI ने Indian Mercantile Cooperative Bank Limited Lucknow पर निकासी पर एक लाख रुपए की सीमा सहित कई प्रतिबंध लगाए हैं। प्रतिबंध 28 जनवरी 2022 को व्यावसायिक घंटों के बाद होने से लागू हुआ है। इसके रिगार्डिंग मैंने आपको अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं, आप ये पॉइंट्स देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके या फिर PDF डाउनलोड करके। RBI has cancelled the license of Independence Cooperative Bank Limited. Where is the headquarter of the bank located? यानी कि RBI ने इंडिपेंडेंस कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड का लाइसेंस रद्द कर दिया है। बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो बैंक का जो मुख्यालय, जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे स्थित है? वो नासिक में है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B Nashik is the right answer.
The RBI has cancelled the license of Independence Cooperative Bank Limited, Nashik, Maharashtra, February 3, 2022. The major reason for the cancellation of the license by RBI is that bank does not have adequate capital and earning prospects. यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने 3 फरवरी 2022 से Independence Cooperative Bank Limited Nashik Maharashtra का लाइसेंस रद्द कर दिया है। RBI द्वारा लाइसेंस रद्द करने का प्रमुख कारण यह है कि बैंक के पास पर्याप्त पूंजी और कमाई की संभावनाएं नहीं है। अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको दिए गए हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही दिए गए हैं। बात कर लेते हैं DICGC की, इसके चेयरपर्सन है Michael Patra, founded in 15 July 1978, headquarter है इसका मुंबई महाराष्ट्र में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the government of India has done a conversion switch transition of its securities with the Reserve Bank of India on January 28, 2022 for an amount of rupees dash. यानी कि भारत सरकार ने 28 जनवरी 2022 को भारतीय रिजर्व बैंक के साथ अपनी प्रतिभूतियों का रूपांतरण स्विच लेन देन रुपये की राशि के लिए किया है। तो कितना किया है, डैश में वो अमाउंट लिखना है। तो राइट आंसर इसका हो जाए, इसका क्या हो जाएगा, 119701 crore rupees. Option 1 is the right answer of this question. The government of India has done a conversion switch transaction of its securities with the Reserve Bank of India for an amount of 119701 crore. Right answer है इसका ऑप्शन ए। तो भारत सरकार ने 119701 करोड़ रुपए की राशि के लिए भारतीय रिजर्व बैंक के साथ अपनी प्रतिभूतियों का रूपांतरण स्विच लेन देन किया है। इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी दिए गए हैं जो आप देख सकते हैं। अब चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, As per the latest data by Finance Minister, what is the approx amount deposited in bank accounts opened under the Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana PMJDY scheme as on December 2021? यानी कि वित्त मंत्रालय ने ताजा आंकड़ों के अनुसार दिसंबर 2021 तक प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत खोले गए बैंक जमा खातों में जमा की गई राशि लगभग कितनी है, ये क्वेश्चन में पूछा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रुपीज 1.5 लाख करोड़। कितनी राशि है ये? 1.5 लाख करोड़। सही आंसर है option D. According to the Finance Ministry, the deposit in bank accounts open under the Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana scheme have crossed rupees 1.5 lakh crore mark. The total balance in accounts under the Jan Dhan scheme was recorded at rupees 150939.36 crore as of December end 2021. यानी कि वित्त मंत्रालय के अनुसार प्रधानमंत्री जन धन योजना के योजना के तहत खोले गए बैंक खातों में जमा राशि 1.5 लाख करोड़ रुपए को पार कर गई है और जन धन योजना के तहत खातों में कुल शेष राशि दिसंबर 2021 के अंत तक 150939.36 करोड़ रुपए दर्ज की गई थी।
अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट आप देख सकते हैं। अब चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the revised investment limit of voluntary retention route for investments by foreign portfolio investors FPIs, यानी कि विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों द्वारा निवेश के लिए स्वैच्छिक प्रतिधारण मार्ग के लिए संशोधित निवेश सीमा क्या है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे वी आर आर। शॉर्ट में क्या होगा इसको, वी आर आर। सही आंसर इसका क्या हो जाएगा, rupees 2.5 lakh crore is the right answer, option D. The Reserve Bank of India has introduced the VRR for investments by foreign portfolio investors in debts in 2019 with an investment limit of rupees 15000 crore. यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने 2019 में 1,50,000 करोड़ रुपए की निवेश सीमा के साथ विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों द्वारा ऋण में निवेश के लिए स्वैच्छिक मार्ग की शुरुआत की थी। और इसमें ये तीन चरणों लगभग, जिसमें कितना करोड़ है, इसमें है 1,49,995 करोड़ रुपए का लाभ उठाया जा चुका है। और अब RBI ने वीआरआर में निवेश की यह सीमा 1,50,000 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 2,50,000 करोड़ रुपए कर दी है। तो याद रखिएगा इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रुपीज 2.5 लाख करोड़। और अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें दिए गए हैं। बढ़ी हुई निवेश सीमा निम्नलिखित विवरण के अनुसार 1 अप्रैल 2022 से आवंटन के लिए खोली गई है। ये पॉइंट्स मैंने आपको हिंदी में दिए हैं और यही सेम पॉइंट्स नीचे इंग्लिश में भी अवेलेबल है। The increase investment limit shall be open for allotment for from April 1st 2022 as per the following details. तो इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही। वीडियो को पॉज करके आपने जरूर देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI has extended the deadlines for non-banking financial companies NBFCs to comply with new, new non-performing assets NPAs classification norms to dash, यानी कि RBI ने गैर Banking वित्तीय कंपनियों के लिए गैर निष्पादित आस्तियों वर्गीकरण मानदंडों का पालन करने की करने की समय सीमा डैश तक बढ़ा दी है। तो कब तक बढ़ा दी है ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो वो बढ़ा दी है सितंबर 2022, यानी सितंबर 2022 तक बढ़ा दी है। RBI has extended the deadline for NBFCs to comply with new NPAs classification norms. The norms are issued by RBI in November 2021 to September 2022 from the earlier deadline of March 2022. यानी कि RBI ने NBFCs के लिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स वर्गीकरण मानदंडों का पालन करने की समय सीमा जो है वो मार्च 2022 की पूर्व, पूर्व समय सीमा से सितंबर 2022 तक इसको बढ़ा दिया है। तो ये पूछा गया है कब तक बढ़ा दिया है, तो बढ़ा दिया है सितंबर 2022 तक। अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी है, ये आप देख सकते हैं। आप चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following payments bank has been categorized as a scheduled bank by the Reserve Bank of India recently? यानी कि हाल ही में RBI द्वारा निम्नलिखित में से किस भुगतान बैंक को अनुसूचित बैंक की श्रेणी में रखा गया है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Airtel Payments Bank is the right answer. Option D is the right answer. तो Airtel Payment Bank has been categorized as a scheduled bank by the RBI in the second schedule of the RBI Act 1934. With this, Airtel Payment Bank can now pitch for the government. Airtel Payments Bank जो है वो RBI द्वारा भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में एयरटेल पेमेंट्स बैंक को अनुसूचित बैंक के रूप में वर्गीकृत किया गया है और इसके साथ ही एयरटेल पेमेंट्स बैंक अब सरकार के लिए के लिए पिच कर सकता है। तो याद रखिएगा, ये क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि RBI द्वारा किस भुगतान बैंक को अनुसूचित बैंक की श्रेणी में रखा गया है, यानी कि कौन सा पेमेंट बैंक है जिसे जिसे कैटेगराइज किया गया है शेड्यूल बैंक में RBI के द्वारा, तो वो किया गया है एयरटेल पेमेंट्स बैंक को। और एयरटेल पेमेंट्स बैंक के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि एयरटेल पेमेंट्स बैंक के एमडी सीईओ है अनुब्रता विश्वास, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली, फाउंडेड इन जनवरी 2017। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? एयरटेल पेमेंट्स बैंक की। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एग्जाम्स के लिए। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, The Reserve Bank of India has appointed Dash and Ajay Kumar Chaudhary as new executive directors with effect from the 3rd of January. यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने और डैश और अजय कुमार चौधरी को 3 जनवरी से नए कार्यकारी डायरेक्टर्स के रूप में नियुक्त किया है। तो किसको किया है? किया है दीपक कुमार। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Deepak Kumar is the right answer. The RBI has appointed Deepak Kumar and Ajay Kumar Chaudhary as a new ED with effect from the 3rd of January. यानी कि RBI ने 3 जनवरी से दीपक कुमार और अजय चौधरी को ईडी के रूप में नियुक्त किया है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में। Prior to being promoted as ED, Deepak Kumar was heading the Department of Information Technology of RBI, while Ajay Chaudhary was Chief General Manager in charge Department of Supervision. Next question है हमारा, how many buckets are used by RBI to classify bank as domestic systematically important bank, यानी कि डीसिप्स। बैंकों को घरेलू व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण बैंकों के रूप में वर्गीकृत करने के लिए RBI द्वारा कितने बकेट का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option 5 is the right answer, option A. तो RBI has retain as State Bank of India, ICICI Bank and HDFC Bank as domestic systematically important banks. These three banks have continues to be a, to be on the D-SIBs list published by RBI since September 4, 2017. तो RBI ने इस भारतीय स्टेट बैंक, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक को घरेलू व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण बैंकों के रूप में बरकरार रखा है। ये तीन बैंक 4 सितंबर 2017 से RBI द्वारा प्रकाशित डीएसआईबी सूची में बने हुए हैं। Domestic systematically important banks are those bank which is which if fail would have a significant impact on the economy. D-SIBs bank are classified into 5 buckets: bucket 1, bucket 2, bucket 3, bucket 4 and bucket 5. ये तो 5 बकेट्स में ये क्लासिफाई हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Reserve Bank of India has issued a framework for facilitating small value digital payments in offline mode. The upper limit of an offline payment transaction was fixed at rupees 200 with a total limit of dash at any point in time. यानी कि RBI ने ऑफलाइन मोड में छोटे मूल्य के डिजिटल भुगतान की सुविधा के लिए एक फ्रेमवर्क जारी किया है और ऑफलाइन भुगतान लेन देन की ऊपरी सीमा 200 रुपये तय की गई थी किसी भी समय डैश की कुल सीमा के साथ। कितने रुपए है इसका सही आंसर? सही आंसर जाएगा rupees 2000। Option B is the right answer. Reserve Bank of India has issued a framework for facilitating small value digital payment in offline mode using cards, wallets, mobile devices, etc. to push digital transaction in rural and semi-urban areas. The upper limit of an offline payment transaction was fixed at rupees 200 with a total limit of of rupees 2000 at any point in time. The framework will enable to the authorized payment system operators, PSOs, and payment systematic participants acquire and issuer to conduct small value offline digital payments. यानी कि RBI ने ग्रामीण और अर्धशहरी क्षेत्रों में डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए कार्ड, वॉलेट, मोबाइल उपकरणों आदि आदि का उपयोग करके ऑफलाइन मोड में छोटे मूल्य के डिजिटल भुगतान की सुविधा के लिए रूपरेखा जारी की है। ऑफलाइन भुगतान लेन देन की ऊपरी सीमा 200 रुपये तय की गई थी किसी भी समय 2000 रुपये की कुल सीमा की के साथ। अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, What is the new limit for banks to maintain the liquidity coverage ratio on deposits and other extension of funds? यानी कि बैंकों के लिए जमा राशियों और अन्य निधि के विस्तार पर चल निधि कवरेज अनुपात बनाए रखने की नई सीमा क्या है? यानी राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? 7.5 crore is the right answer. Next question है, According to annual report of Ombudsman Scheme 21 2021 released by RBI, which of the following RBI office has received the maximum complaints during the period July 1 to 2020 to March 31st 2021? यानी कि RBI द्वारा जारी लोकपाल योजनाओं 2020-21 की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार RBI के निम्नलिखित में से किस कार्यालय को अवधि 1 जुलाई 2020 से 31 मार्च 2021 के दौरान सबसे अधिक शिकायतें मिली हैं? तो वो मिली हैं चंडीगढ़। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Option A Chandigarh is the right answer.
Reserve Bank of India has released the annual report of the Ombudsman Scheme for 21 2021, which has been prepared for the 9-month period in alignment with the change in the financial year of RBI July to June to April to March with effect from July 1st 2020। यानी कि RBI ने 2020-21 के लिए लोकपाल योजनाओं की वार्षिक रिपोर्ट जारी की है, जिसे RBI के वित्तीय वर्ष के में परिवर्तन के अनुरूप 9 महीने की अवधि के लिए तैयार किया गया है, 1 जुलाई 2020 से जुलाई, जून से अप्रैल, मार्च तक। और वार्षिक रिपोर्ट में Banking लोकपाल योजना 2006 गैर Banking वित्तीय कंपनियों के लिए लोकपाल योजना 2018 और डिजिटल लेन देन के लिए लोकपाल योजना 2019 के तहत गतिविधियों को शामिल किया गया है। इसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग सेम पॉइंट्स मैंने आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल कराए हैं, आप इनको देख सकते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट होते हैं ये कंटेंट एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, इससे काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट पर हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to RBI paper the optimal hedge ratio for external commercial borrowings is at what percentage. यानी कि RBI के पेपर के अनुसार बाहरी वाणिज्यिक उधार के लिए इष्टतम बचाव अनुपात कितने प्रतिशत पर है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा option D, 63% is the right answer. According to RBI working paper, the optimal hedge ratio for external commercial borrowings raised by firms in India is estimated at 63% for the periods of high vol high volatility in the foreign exchange forex FX market. An optimal hedge ratio is a, a ratio that implies that percentage of total assets or liability exposure that an entity out to hedge against exchange ratio fluctuations. यानी कि RBI के वर्किंग पेपर के अनुसार भारत में फर्मों द्वारा उठाए गए बाहरी वाणिज्यिक उधार के लिए इष्टतम बचाव अनुपात विदेशी मुद्रा में उच्च अस्थिरता की अवधि के लिए 63% अनुमानित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Reserve Bank of India has recently increased the cap of promoter stake in private banks to dash percent of the paid up voting equity share capital of the bank. यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में निजी बैंक में प्रमोटरों की हिस्सेदारी पर बैंक की चुकता वोटिंग इक्विटी शेयर पूंजी का डैश प्रतिशत बढ़ा दिया है। कितने प्रतिशत बढ़ा दिया है? वो बढ़ा दिया है 26%।
Option A is the right answer. तो RBI has formed an internal working group IWG in June 2020 to review the extant guidelines on ownership and corporate structure for Indian private sector banks, यानी कि भारतीय निजी क्षेत्र के बैंकों के स्वामित्व और कॉरपोरेट संरचना पर मौजूदा दिशा निर्देशों की समीक्षा करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने जून 2020 में एक इंटरनल वर्किंग ग्रुप का गठन किया था। और जो आईडब्ल्यूजी ग्रुप है इसके संयोजक के रूप में श्री मोहन यादव के पांच के साथ पांच सदस्य थे। आंतरिक कार्य समूह आईडब्ल्यूजी ने RBI को 33 सिफारिशें की थी। अब RBI ने इन 33 में से 21 सिफारिशों को स्वीकार कर लिया है, यानी कि the IWG had 5 members with Shri Mohan Yadav as the convener. The IWG had made 33 recommendation to RBI. Now RBI has accepted 21 recommendation out of these 33. तो इसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी नीचे दिए गए हैं। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है RBI has implemented LEI of how many digits for cross border deals, यानी कि RBI ने सीमा पार सौदों के लिए कितने अंकों का LEI लागू किया है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। LEI का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Legal entity identifier. Right answer इसका हो जाएगा option D 20। The RBI made LEI यानी कि legal entity identifier mandatory for cross border transaction for capital of current account transaction of rupees 50 crore and above from October first next year, यानी कि RBI ने अगले साल एक अक्टूबर से 50 करोड़ रुपए और उससे अधिक के पूंजी या चालू खाता लेन देन के लिए सीमा पार लेन देन के लिए LEI अनिवार्य कर दिया है। The LEI is a 20-digit number used to uniquely identify parties to financial transactions worldwide to improve the quality and accuracy of financial data system। यानी कि LEI एक जो है वो 20 डिजिट का नंबर है जिसका उपयोग वित्तीय डेटा सिस्टम की जो गुणवत्ता है उसमें सटीक सुधार के लिए दुनिया भर में फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए पार्टियों की विशिष्टता के रूप में पहचान करने के लिए किया जाता है। अब देखते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट, हमारे अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं इसके। 1 अक्टूबर 2022 से बैंकों को किसी भी पूंजी या चालू खाता लेन देन करने के लिए करने वाली निवासी संस्थाओं से LEI number प्राप्त करना होगा। बात कर लेते हैं RBI की। RBI के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। याद रखिएगा, मैं हर वीडियो में बताती हूँ, ये 25वें गवर्नर हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई और फाउंडेड फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 In Kolkata. किसकी बात हो रही है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following bank has been given to schedule bank status by the Reserve Bank of India recently? यानी कि निम्नलिखित में से किस बैंक को हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा अनुसूचित बैंक का दर्जा दिया गया है? तो वो दिया गया है पेटीएम पेमेंट्स बैंक को। अभी अभी इससे पहले किसकी बात हुई थी? वो हुई थी एयरटेल पेमेंट्स की प्रीवियस क्वेश्चन में। अभी ये बात हो रही है पेटीएम पेमेंट्स बैंक की। तो Paytm Payments Bank has been given the scheduled bank status by the RBI. The bank has been included in the second schedule of RBI Act 1934 and the approval will help it to bring more financial services and products. तो किसको दिया गया है? पेटीएम पेमेंट्स बैंक को RBI द्वारा अनुसूचित बैंक शेड्यूल बैंक का दर्जा दिया गया है और बैंक को भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में शामिल किया गया है और अनुमोदन से इसे और अधिक वित्तीय सेवाओं और उत्पादन को लाने में मदद मिलेगी। बैंक 33.3 करोड़ पेटीएम वॉलेट का समर्थन करता है। इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप इनको देख सकते हैं। बात कर लेते हैं पेटीएम पेमेंट्स बैंक की, तो चेयरमैन है इसके विजय शेखर शर्मा, एमडी सीईओ है इसका सतीश कुमार गुप्ता, हेडक्वार्टर है इसका नोएडा उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Reserve Bank of India has decided to make Scheduled Payment Bank and Scheduled Small Finance Bank and Agency Banks. What is the maximum balance limit per account in payments banks? यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने अनुसूचित भुगतान बैंकों और अनुसूचित लघु वित्त बैंकों को एक एजेंसी बैंक बनाने का निर्णय लिया है। पेमेंट्स बैंकों में प्रति खाता अधिकतम शेष राशि क्या है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। राइट आंसर इसका हो जाएगा rupees two lakh is the right answer. तो RBI in consultation with the Department of Financial Services, the Ministry of Finance has decided to make the scheduled payments banks and scheduled small finance bank eligible to conduct government agency business. यानी कि RBI ने वित्तीय सेवा विभाग वित्त मंत्रालय के परामर्श से अनुसूचित भुगतान बैंकों और अनुसूचित लघु वित्त बैंकों को सरकारी एजेंसी व्यवसाय करने के लिए पात्र बनाने का निर्णय लिया है। अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। हम बात कर लेते हैं RBI. Are Reserve Bank of India founded in first April 1935, governor Shaktikanta Das, headquarter है मुंबई महाराष्ट्र। आप चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI has introduced prompt corrective action framework for large non-banking financial companies. The provision of the PCA framework will be effective from dash. यानी कि RBI ने बड़ी गैर Banking वित्तीय कंपनियों के लिए त्वरित सुधारात्मक कार्रवाई ढांचा पेश किया है और पीसीए ढांचे के प्रावधान डैश से प्रभावी होंगे। कब से प्रभावी होंगे? अक्टूबर 2022 इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
तो RBI has introduced PCA framework. PCA का full form prompt corrective action इसका फुल फॉर्म है। PCA framework for large non banking financial companies NBFCs with effect from October 2022, putting restrictions on parabanks whenever vital financial metrics below the prescribed threshold. यानी कि RBI ने अक्टूबर 2022 से एनबीएफसी के लिए एक त्वरित सुधारात्मक कार्रवाई यानी कि पीसीए ढांचा पेश किया है। जब भी महत्वपूर्ण वित्तीय मैट्रिक्स निर्धारित सीमा से नीचे आते हैं तो पैरा बैंकों पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। इसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है RBI has empanelled which banks as agency banks to undertake banking business of central state governments. यानी कि RBI ने केंद्र राज्य सरकारों के Banking व्यवसाय को शुरू करने के लिए किस बैंक को एजेंसी बैंक के रूप में सूचीबद्ध किया है? तो वो किया है सीएसबी बैंक को। किस बैंक को किया है? राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? CSB bank. क्या है इसका फुल फॉर्म है सीएसबी बैंक का? कैथोलिक सीरियन बैंक। क्या है? Catholic Syrian bank. इसका फुल फॉर्म इस पिक्चर में मेंशन है, Catholic Syrian bank CSB bank है। तो RBI has announced the empanelment of CSB bank, a private sector lender, as an agency bank. Through this appointment, the CSB Bank will undertake the general banking business of the central and state government under the guidelines set by RBI. यानी कि RBI ने एक निजी क्षेत्र के ऋणदाता सीएसबी बैंक को एजेंसी बैंक के रूप में सूचीबद्ध करने की घोषणा की है। इस नियुक्ति के माध्यम से सीएसबी बैंक RBI द्वारा निर्धारित दिशा निर्देशों के तहत केंद्र और राज्य सरकारों के सामान्य Banking कारोबार को संभालेगा। बात कर लेते हैं हम सीएसबी बैंक की। तो हेडक्वार्टर इसको थ्रिसुर केरला में, इसके सीईओ हैं CVR Rajendran, founded in 26 of November 1920 in Thrissur. Next question पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा RBI has extended the card of file tokenization deadline to dash. यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने कार्ड ऑन फाइल टोकन की समय सीमा को डैश तक बढ़ा दिया है। कब तक बढ़ा दिया है? 30 जून 2022 तक बढ़ा दिया है। RBI has extended the card on file tokenization deadline by 6 months, example to June 30, 2022. Earlier the deadline was fixed till December 31st to 2021. यानी कि RBI ने कार्ड ऑन फाइल टोकनाइजेशन की समय सीमा 6 महीने यानी कि 30 जून 2022 तक बढ़ा दी है। पहले यह समय सीमा 31 दिसंबर 2022 तक तय की गई थी।
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who is the head of working group on digital lending constituted by RBI which has submitted its report recently? यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा गठित डिजिटल ऋण पर कार्य समूह का प्रमुख कौन है जिसने हाल ही में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की है? राइट आंसर इसका हो जाएगा Jayant Kumar Das is the right answer of this question, option B. The working group on digital lending, including lending through online platform on mobile apps, which was constituted by RBI, has submitted its report. यानी कि RBI द्वारा गठित ऑनलाइन प्लेटफॉर्म और मोबाइल ऐप के माध्यम से ऋण सहित डिजिटल ऋण पर कार्य समूह ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी है। अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग है, आप देख सकते हैं। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI has revealed a draft scheme for amalgamation of PMC Bank with dash. यानी कि RBI ने पीएमसी बैंक के डैश के साथ सम्मेलन के लिए एक मसौदा योजना का खुलासा किया है। तो किसका? Unity Small Finance Bank is the right answer, option C. The Reserve Bank of India revealed a draft scheme for amalgamating the Punjab and Maharashtra Cooperative Bank PMC Bank with the Delhi-based Unity Small Finance Bank Limited. यानी कि RBI ने पंजाब और महाराष्ट्र सहकारी बैंक को दिल्ली स्थित Unity Small Finance Bank Limited के साथ समामेलित करने के लिए एक मसौदा योजना का खुलासा किया है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Reserve Bank of India has launched its first global hackathon name dash. यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने डैश नामक अपना पहला वैश्विक हैकाथन लॉन्च किया है। तो क्या नाम है? हार्बिंगर 2021। क्या नाम है इसका? Harbinger 2021। The RBI has launched its first global hackathon named Harbinger 2021 Innovation for Transformation. The theme of Harbinger 2021 is Smarter Digital Payments. तो RBI ने अपना पहला वैश्विक हैकाथन जो लॉन्च किया है उसका नाम है हार्बिंगर 2021 इनोवेशन फॉर ट्रांसफॉर्मेशन और इसका थीम क्या है? स्मार्ट डिजिटल पेमेंट्स इसका थीम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, RBI has mandated all deposits taking NBFCs, NBFCs with dash or more branches to appoint internal ombudsman with 6 months. यानी कि विद इन 6 मंथ। तो RBI ने सभी जमा लेने वाली एनबीएफसीज को डैश या अधिक शाखाओं के साथ 6 महीने के भीतर आंतरिक लोकपाल नियुक्त करने के लिए अनिवार्य कर दिया है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Option D 10 is the right answer. The RBI has announced to introduce the internal ombudsman mechanism for the following two types of NBFCs. यानी कि RBI ने निम्नलिखित दो प्रकार की गैर Banking वित्तीय कंपनियों के लिए आंतरिक लोकपाल तंत्र शुरू करने की घोषणा की है।
अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग जो आप देख सकते हैं। RBI has given a timeline of 6 months to the NBFCs for the appointment of the internal ombudsman. RBI ने आंतरिक लोकपाल की नियुक्ति के लिए एनबीएफसीज को 6 महीने का समय दिया है। अब चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है currently what is the total corpus of payment infrastructure development fund of RBI? PIDF। क्या फुल फॉर्म PIDF का? Payments infrastructure development fund. Right answer हो जाएगा rupees six one four crore is the right answer, option A. The total corpus of PIDF of RBI has reached rupees six one four, six hundred fourteen crore is the right answer. Next important points हैं आप देख सकते हैं। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है RBI has issued revised PCA framework for banks. The revised PCA framework will be effective from dash. तो RBI ने बैंकों के लिए संशोधित PCA ढांचा जारी किया है। संशोधित PCA ढांचा डैश से प्रभावी होगा। तो कब से होगा? जनवरी फर्स्ट 2022 से, जनवरी 1 2020 से ये ढांचा जो है प्रभावी होगा। RBI has issued a revised PCA framework for banks to enable supervisory intervention at appropriate time and also act as a tool for effective market discipline. Other important points है इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, आप वीडियो को पॉज करके देखिए या फिर PDF डाउनलोड करके देखिए। लेकिन इन पॉइंट्स को मैं आपको बार-बार वीडियो में बोलती हूँ कि रिपीट करके कि आप इनको जरूर पढ़िए, लाइन बाय लाइन क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं इंपॉर्टेंट कंटेंट से भी। चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है What is the minimum net owned fund requirement for a company to operate as an asset reconstruction company? एक asset reconstruction company के रूप में काम करने के लिए कंपनी के लिए न्यूनतम निवल स्वामित्व वाली फंड आवश्यकता क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा rupees two crore is the right answer of this question. RBI has granted the NARCL, NARCL का full form National Asset Reconstruction Company, the license to register as an asset reconstruction company ARC. The license given under section 3 of Securitization and Reconstruction of Financial Asset and Enforcement of Security Interest यानी कि सरफासी एक्ट ट्वेंटी टू थाउजेंड टू। ये क्या बोला गया है इसमें कि RBI ने NARCL को ARC यानी कि एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के रूप में पंजीकरण करने का लाइसेंस दिया है और लाइसेंस जो है वो सरफासी अधिनियम 2002 की धारा के तहत दिया गया है।
अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग। NARCL को कंपनी अधिनियम के तहत शामिल किया गया है और सार्वजनिक बैंक क्षेत्र के बैंकों की NARCL में 51% हिस्सेदारी भी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। Recently the Reserve Bank of India has granted banking licence to dash, यानी कि हाल ही में RBI ने किसको डैश को Banking लाइसेंस प्रदान किया है, वो किया है Unity Small Finance Bank Limited को RBI ने अभी हाल ही में लाइसेंस दिया है। RBI has granted a banking license to Unity Small Finance Bank Limited which was established jointly by the Centrum Financial Services Limited and Resilient Innovation Private Limited to carry on a SFB's business in India. तो RBI ने Unity Small Finance Bank Limited को एक Banking लाइसेंस प्रदान किया है जिसे सेंट्रम Financial सर्विसेज लिमिटेड और रेजिलिएंट इनोवेशन प्राइवेट लिमिटेड द्वारा संयुक्त रूप से भारत में एसएफबी व्यवसाय करने के लिए स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, What is the minimum ticket size set by RBI for the issuance of securitization notes? तो प्रतिभूतिकरण नोट जारी करने के लिए RBI द्वारा निर्धारित न्यूनतम टिकट का आकार क्या है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। राइट आंसर हो जाएगा rupees 1 crore is the right answer. RBI has issued guidelines regarding the securitization of standard asset. As per the guideline, the minimum ticket size for the issuance of securitization notes will be rupees 1 crore. यानी कि RBI ने मानक आस्तियों के प्रतिभूतिकरण के संबंध में दिशा दिशा निर्देश जारी किए हैं और दिशा निर्देशों के अनुसार प्रतिभूतिकरण नोट जारी करने के लिए न्यूनतम टिकट आकार 1 करोड़ रुपये होगा। तो ये आपको पॉइंट्स दिए गए हैं इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों में। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the limit of ways and means advance, यानी कि WMA set for the second half of the financial year 21-22, यानी कि वित्तीय वर्ष 2021-22 की दूसरी छमाही के लिए निर्धारित तरीके और साधन अग्रिम WMA की सीमा क्या है? तो इसकी सीमा कितनी हो जाएगी? Rupees 50,000 crore is the right answer, option C. RBI has set the limit of WMA for the second half of financial year 21-22, October 21 to March 2022 at rupees 50,000 crore is the right answer of this question. इसी में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने दिए हैं। The interest rate of WMA overdraft will be the WMA for repo rate for overdraft 2% above the repo rate. Next question है हमारा, recently RBI has announced to remove PCA restriction from which bank? तो हाल ही में RBI ने किस बैंक से पीसीए प्रतिबंध हटाने की घोषणा की है? तो वो की है आईओबी। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? Option B, IOB Indian Overseas Bank.
RBI has announced the removal of PCA restriction on Indian Overseas Bank. The decision give, gives the bank more freedom for lending, especially to corporation and grow the network subjects to prescribed norms. IOB was placed under PCA in 2015. बात कर लेते हैं IOB की, तो इंडियन ओवरसीज बैंक का हेडक्वार्टर चेन्नई, सीईओ है Partha Pratim Sen Gupta, founded in tenth of February 1939। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? इंडियन ओवरसीज बैंक की। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है bank in news. Bank in news में हम public sector bank, private sector bank and other bank सभी की जो इंपॉर्टेंट न्यूज है वो डिस्कस करेंगे हमारी लास्ट सिक्स मंथ की। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है टॉपिक है, तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा इसका पहला क्वेश्चन है, Which payments bank has announced to sign up, uh, as an official acquiring partners for e-rupee vouchers which will be accessible at offline stores across India? यानी कि किस पेमेंट बैंक ने ई आर यू पी आई वाउचर के लिए आधिकारिक अधिग्रहण भागीदारी के रूप में साइन अप करने की घोषणा की है जो पूरे भारत में ऑफलाइन स्टोर पर उपलब्ध होगा। राइट आंसर क्या है इसका? Paytm Payments Bank is the right answer, option D. Paytm Payments Bank Limited has announced that it is an official acquiring partner for e-Rupee vouchers. E-Rupee, which is, which is a government initiative, is a cashless prepaid voucher that beneficiary can present via SMS or QR code. यानी कि पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड ने घोषणा की कि ई रूपी वाउचर्स के लिए आधिकारिक अधिग्रहण भागीदार है और ई आर यू पी आई जो एक सरकारी पहल है, एक कैशलेस प्रीपेड वाउचर है जिसे लाभार्थी एसएमएस या क्यूआर कोड के माध्यम से प्रस्तुत कर सकते हैं। इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं, आप इनको जरूर देखिए वीडियो को पॉज करके या फिर आप PDF डाउनलोड करके हिंदी इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल हैं। बात कर लेते हैं पेटीएम पेमेंट्स बैंक की, तो फाउंडेड इन 2015, हेडक्वार्टर नोएडा यूपी, इसके फाउंडर एंड सीईओ कौन है? विजय शेखर शर्मा। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? पेटीएम पेमेंट्स बैंक की। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which bank has partnered with NPCI to launch MSME RuPay credit card? MSME RuPay credit card launch करने के लिए किस बैंक ने NPCI के साथ साझेदारी की है? तो वो की है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने। किसने की है? Union Bank of India. The Union Bank of India has launched the Union MSME RuPay credit card in association with the National Payment Corporation of India. It is the first of its kind initiative in the industry to provide simplified and digital delivery of finance to MSME to meet their business related operational expenses. तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने एनपीसीआई के सहयोग से union MSME RuPay credit card launch किया है। यह उद्योग में अपनी तरह की पहली पहल है जो एमएसएमई को उनके व्यवसाय से संबंधित परिचालन खर्चों को पूरा करने के लिए वित्त की सरलीकृत और डिजिटल डिलीवरी प्रदान करती है।
बात कर लेते हैं यूनियन बैंक की। तो यूनियन बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई, महाराष्ट्र। सीईओ है Rajkiran Rai ji, founded eleventh of November 1919 in Mumbai. Next पे हम चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Ambit Finvest has partnered with which bank for financing micro, small and medium enterprises customers? तो Ambit Finvest ने सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम यानी कि एमएसएमई ग्राहकों को वित्त पोषण के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी की है? राइट आंसर इसका हो जाएगा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ इसने साझेदारी की है। तो Ambit Finvest has announced the signing of co-lending agreement with Union Bank of India for financing to MSME customers. Ambit Finvest is the Ambit Group non-deposit taking NBFCs. Other important points इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आप इनको देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके या फिर PDF डाउनलोड करके बाइलिंगुअल। नेक्स्ट पे हम चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है The initiative named House Works Work has been launched by which bank? तो House Work is Work नामक पहल किस बैंक के द्वारा शुरू की गई है? वो शुरू की गई है एक्सिस बैंक के द्वारा। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Axis bank. तो Axis Bank has launched House Work is Work project which provides possibilities for those who want to return the workforce. In, in an interview about the bank's recent hiring initiative, House Work is Work. तो कार्यबल में शहरी शिक्षित महिलाओं की कम भागीदारी के कारण एक्सिस बैंक ने हाउस वर्क इज वर्क परियोजना शुरू की है, जो उन लोगों के लिए संभावनाएं प्रदान करती हैं जो कार्यबल में वापस आना चाहते हैं। एक्सिस बैंक के अध्यक्ष और प्रमुख राजकमल वेम्पति ने बैंक की हालिया हायरिंग पहल हाउस वर्क इज वर्क के बारे में साक्षात्कार में ये कहा है। अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आप देख सकते हैं। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है State Bank of India will set up an innovation incubation and acceleration center IIAC at dash. तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने मैं डैश में एक innovation incubation and acceleration centre स्थापित किया है। तो कहाँ पे किया है? वो किया है हैदराबाद में। सही आंसर इसका हो जाएगा Hyderabad. SBI will set up innovation incubation and acceleration centre यानी कि IIAC at Hyderabad Telangana, which will be operational in 6 to 9 months of onboarding a consultant. तो इसका सही आंसर क्या है? हैदराबाद। हैदराबाद में एसबीआई ने आईआईएसी जो सेंटर है वो स्थापित किया है। एसबीआई की बात करें, founded in July first July 1955, headquarter Mumbai Maharashtra. Chairman कौन है एसबीआई के? दिनेश कुमार खारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which bank has launched a co-branded credit card with Emirates Skywards? तो Emirates Skywards के साथ है ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड किस बैंक ने लॉन्च किए हैं? तो वो किए हैं आईसीआईसी बैंक ने। राइट आंसर इसका हो जाएगा ICICI bank. In collaboration with Emirates Skywards, the loyalty program of Emirates And Fly Dubai ICICI Bank created the Emirates Skywards ICICI Bank credit card. Customer can earn reward point known as Skywards miles on travel, lifestyle and everyday purchase with the collection of cards. These cards, according to the private sector lender, offer best in class rewards and advantage and are a perfect fit for affluent consumers who travel abroad frequently. तो एमिरेट स्काईवर्ड्स ने एमिरेट और फ्लाई दुबई के लॉयल्टी प्रोग्राम के सहयोग से आईसीआईसीआई बैंक ने Emirates Skywards ICICI bank credit card बनाया है। किसने बनाया है? आईसीआईसीआई बैंक ने। इसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप इनको देख सकते हैं। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the auto first application has been launched by which banks to offer fully automated auto loans. तो पूरी तरह से स्वचालित ऑटो लोन पेशकश करने के लिए किस बैंक द्वारा ऑटो फर्स्ट एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? तो वो किया गया है एचडीएफसी बैंक के द्वारा। राइट आंसर क्या है? HDFC bank. HDFC Bank has announced the launch of Smart Up Vyapar program and Auto First app for the following two initiative application to give a digital push to small business loans. तो एचडीएफसी बैंक ने लघु व्यवसाय ऋणों को डिजिटल प्रोत्साहन देने के लिए निम्नलिखित दो पहलों में स्मार्ट हब व्यापार कार्यक्रम और ऑटो फर्स्ट ऐप लॉन्च करने की घोषणा की है। इसी के रिगार्डिंग आपको अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं, जैसे ऑटो फर्स्ट एप्लीकेशन। जो auto first application, the financial institution now clock not less than rupees one thousand crore in service provider loan each month and is wanting to triple the run fee. HDFC Bank can even launch the utility AutoFirst that may provide totally automated loans. Next is Smart Hub Vyapar program. The Smart Hub Vyapar program for retailers will probably be launched quickly. It is an app that bundles all cost, cost platforms, playing cards, UPI, QR code, Pocket Pay and SMS based of funds. बात करें एचडीएफसी बैंक की तो हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। अगस्त 1994 फाउंडेड एंड सीईओ कौन है? शशिधर जगदीशन। किसकी बात हो रही है? एचडीएफसी बैंक की। चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है State Bank of India has issued dash to Formosa bonds and listed the issuance on India INX Gift IFSC, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने डैश फॉर्मोसा बॉन्ड जारी किए हैं और भारत आईएनएक्स उपहार आईएफएससी पर जारी करने के लिए सूचीबद्ध किया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? 300 million dollar is the right answer of this question. SBI has issued 300 million dollar Formosa bonds and listed the issuance on India INX Gift IFSC. The lender is the first Indian entity to raise money through Formosa bond, which is a bond issued in Taiwan. तो एसबीआई ने 30 करोड़ डॉलर के फॉर्मोसा, सॉरी 300 करोड़, डॉलर के फॉर्मोसा बॉन्ड्स जारी किए हैं और इंडिया आईएनएक्स गिफ्ट आईएफएससी पर जारी करने को सूचीबद्ध किया है। ऋणदाता फॉर्मोसा बॉन्ड के माध्यम से धन जुटाने वाली पहली भारतीय इकाई है जो ताइवान में जारी एक बॉन्ड है। बात कर लेते हैं एसबीआई की। Founded in first July 1955, headquarter Mumbai Maharashtra, chairman कौन है? दिनेश कुमार खारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which bank have chosen the following for the financing of Air India old debt? Air India के पुराने कर्ज के वित्त पोषण के लिए टाटा समूह ने निम्न में से किन बैंकों को चुना है? तो वो चुना है ऑल ऑफ these. सही आंसर हो जाएगा option D, all of these is the right answer, यानी कि एसबीआई, एचडीएफसी, बीओबी सभी बैंक इसमें इंक्लूड है। तो Tata group has chosen SBI, BOB, HDFC as preferred bankers for Air India. Recently Tata group has taken over Air India from the government. Other important point इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आप देख सकते हैं। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dash and Patanjali Ayurved Limited have launched co-branded contactless credit card in partnership with the NPCI. Right answer का क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा Punjab National Bank is the right answer, यानी कि पंजाब नेशनल बैंक और पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड ने एनपीसीआई के साथ साझेदारी में सह ब्रांडेड संपर्क रहित क्रेडिट कार्ड लॉन्च किए हैं। किसके साथ किए हैं? तो पतंजलि और पंजाब नेशनल बैंक ने। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं पंजाब नेशनल बैंक की। Founded in 1894, headquarter New Delhi, MD CEO Atul Kumar Goyal और टैगलाइन क्या है? The name you can bank upon. बात करें पतंजलि आयुर्वेद की, तो फाउंडेड इन जनवरी 2006, हेडक्वार्टर हरिद्वार और फाउंडर्स हैं रामदेव एंड आचार्य बालकृष्णन। नेक्स्ट पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which bank has partnered with the Ministry of Culture to set up Atmanirbhar Bharat Center for Design at Red Fort? यानी कि लाल किले में आत्मनिर्भर भारत सेंटर फॉर डिजाइन स्थापित करने के लिए किस बैंक ने संस्कृति मंत्रालय के साथ भागीदारी की है? तो वो की है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। इसका सही आंसर हो जाएगा एसबीआई। एसबीआई इसका सही आंसर है। अब चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following bank has partnered with NSE Academy to launch 5 online courses to promote financial literacy? तो निम्नलिखित में से किस बैंक ने वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए 5 ऑनलाइन पाठ्यक्रम शुरू करने के लिए एनएसई एकेडमी के साथ भागीदारी की है? तो वो की है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इसका भी सही आंसर क्या हो जाएगा? SBI. SBI is the right answer. SBI has announced a partnership with NSE Academy to launch 5 online courses that promote financial literacy as a necessary life skill. Next question पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Paisabazaar.com has partnered with which bank to offer Paisa on Demand, a credit card that will be exclusively available on the Paisa Bazaar platform? तो Paisabazaar.com ने किस बैंक के साथ पैसा ऑन डिमांड की पेशकश करने के लिए साझेदारी की है? एक क्रेडिट कार्ड जो विशेष रूप से पैसा बाजार प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध होगा, तो वो किया है आरबीएल बैंक। राइट आंसर क्या हो जाएगा? RBL bank is the right answer of this question.
पैसा बाजार डॉट कॉम का हेडक्वार्टर है गुरुग्राम हरियाणा में। इसके सीईओ को फाउंडर है नवीन कुकरेजा। और इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको दिए गए हैं, जैसे मैंने बताया है, आप इनको जरूर पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Bank of Baroda will acquire Union Bank of India dash percent stake in India's first life insurance company. तो Bank of Baroda India first life insurance company में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की डैश परसेंट यानी कितने परसेंट की हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगा, तो वो करेगा 21% की हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगा। कौन? Bank of Baroda. Bank of Baroda India first life insurance company में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की 21% की हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगा। Bank of Baroda founded in 20 July 1908, headquarter Vadodara Gujarat. MD and CEO है संजीव चड्डा और उसका टैगलाइन है इंडियाज इंटरनेशनल बैंक। और Bank of Baroda amalgamated banks Dena Bank and Vijaya Bank in 2019। Next question है हमारा, name the bank which has recently acquired the highest stake in India Debt Resolution Company Limited IDRCL, यानी कि उस बैंक का नाम बताइए जिसने हाल ही में इंडिया के data debt resolution company limited की सबसे अधिक हिस्सेदारी हासिल की है, तो वो की है Canara Bank. Canara Bank is the right answer. इस State Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda, Union Bank of India, Canara Bank of Bank of Maharashtra ने India debt resolution company limited के शेयरों में अपनी सदस्यता की घोषणा की है। मैंने आपको एक टेबल दी है, आप उसमें कितने परसेंट की हिस्सेदारी है ये देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके, और सारे बैंकों का इसमें मेंशन है। क्वेश्चन डिफरेंट तरीके से भी आ सकता है कि किस बैंक की कितने परसेंट की हिस्सेदारी है, ये भी उस तरीके से भी एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। तो इसलिए आप लोग वीडियो को पॉज करके बैंक की परसेंटेज आप जरूर देखिए किस बैंक का कितना परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which bank has won the best technology bank of the year among large bank segment in IBA 17 annual banking technology awards 2021, यानी कि किस बैंक ने आईबीए के 17वें वार्षिक Banking प्रौद्योगिकी पुरस्कार 2021 में लार्ज बैंक सेगमेंट में सर्वश्रेष्ठ प्रौद्योगिकी बैंक ऑफ the year का पुरस्कार जीता है, तो वो जीता है Bank of Baroda is the right answer of this question. Best technology bank of the year in large banks, Bank of Baroda, in small bank, the Southern Bank in India, in foreign banks, City Bank NA, Regional Rural Bank, Baroda, Rajasthan Kshetriya Gramin Bank is the right answer. आप इसको देख सकते हैं क्वेश्चन में, अगर अदर बैंक्स का पूछा जाएगा तो भी आप इसको सही कर सकते हैं, इसलिए आपको जरूर देखना है इसको पॉज करके। अब चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which bank has recently bagged 3 awards at the 17 Annual Banking Technology Conference and Awards 21 2021 Next Generation Banking All Runner Ups, यानी कि किस बैंक ने हाल ही में 17वें वार्षिक Banking प्रौद्योगिकी सम्मेलन और पुरस्कारों में 3 पुरस्कार प्राप्त किए हैं 2020-21 के नेक्स्ट जेन Banking सभी उपविजेता। राइट आंसर इसका हो जाएगा कर्नाटका बैंक, इसका सही आंसर है option A Karnataka bank.
कर्नाटका बैंक ने भारतीय Banking संघ यानी कि आईबीए द्वारा स्थापित सत्रहवें वार्षिक Banking प्रौद्योगिकी सम्मेलन और पुरस्कार 2020-21 के नेक्स्ट जेन Banking में तीन पुरस्कार प्राप्त किए हैं। कर्नाटका बैंक की बात करें, founded in 18th of Feb 1924, headquarter Bengaluru Karnataka. MD CEO कौन है इसके? महाबलेश्वरा एमएस। किसकी बात हो रही है? कर्नाटका बैंक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has become the world's first bank to set up shop in the metaverse, यानी कि निम्नलिखित में से कौन मेटावर्स में दुकान स्थापित करने वाला दुनिया का पहला बैंक बन गया है? वो बन गया है जेपी मॉर्गन। कौन सा बैंक बन गया है? जेपी मॉर्गन बैंक बन गया है। तो जेपी मॉर्गन मेटावर्स में दुकान स्थापित करने वाला दुनिया का पहला बैंक बन गया है। अमेरिका के सबसे बड़े बैंक ने ब्लॉकचेन आधारित विश्व डिसेंट्रलैंड में एक, एक लॉन्च खोला है। बात करें जेपी मॉर्गन की सीईओ है Jamie Dimon, founded in first of December 2000। Next question है हमारा, Reserve Bank of India has approved which payment bank for commencing international remittance business under the money transfer service scheme MTSS, यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने मनी ट्रांसफर सर्विस स्कीम के तहत अंतर्राष्ट्रीय रेमिटेंस बिजनेस शुरू करने के लिए किस पेमेंट बैंक को मंजूरी दी है? तो वो दी है फिनो पेमेंट्स बैंक को। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? Fino Payments Bank is the right answer. Fino Payments Bank की बात करें तो फिनो, फिनो पेमेंट्स बैंक के चेयरमैन है महेंद्र कुमार चौहान, एस्टैब्लिश 13 जुलाई 2006 और एमडी सीईओ है ऋषि गुप्ता और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? फिनो पेमेंट्स बैंक की। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, SBI cards and payment services has collaborated with which bank with which company to enable their cardholders to tokenize their cards on devices and make payments, यानी कि SBI cards and payment services ने अपने कार्ड धारकों को उपकरणों पर अपने कार्ड को टोकन करने और भुगतान करने में सक्षम बनाने के लिए किस कंपनी के साथ सहयोग किया है? तो वो किया है पेटीएम के साथ। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? Paytm is the right answer of this question. Next question है हमारा, The Punjab and Maharashtra Cooperative Bank Limited PMC has been amalgamated with which bank, यानी कि Punjab and Maharashtra Cooperative Bank Limited को किस बैंक के साथ विलय किया गया है? तो उसको यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ विलय किया गया है। किसकी बात हो रही है? पीएमसी। पीएमसी यानी कि Punjab and Maharashtra Cooperative Bank. PMC की बात करें तो चेयरमैन है इसके बलबीर सिंह कोचर, फाउंडेड इन 1984, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई महाराष्ट्र। इसके अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप देख सकते हैं। हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which, which bank has announced the launch of Project Bansakhi in Odisha in collaboration with Mahagram and Sunivesh India Finance Service Services Private Limited? किस बैंक ने महाग्राम और Sunivesh India Finance Services Private Limited के सहयोग से ओडिशा में प्रोजेक्ट बैंक सखी शुरू करने की घोषणा की है? तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? Bank of Maharashtra is the right answer of this question. Bank of Maharashtra की बात करें तो हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र में और इसके सीईओ है A S Rajeev, founded in sixteen of September 1935। Next question है हमारा, which bank has announced the launch of first private Infinity the country first ever standalone metal debit card in partnership with Visa? तो किस बैंक ने वीजा के साथ साझेदारी में देश का पहला stand alone metal debit card first private infinity launch करने की घोषणा की है? तो राइट आंसर इसको हो जाएगा IDFC First Bank is the right answer of this question. तो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने वीजा के साथ साझेदारी में देश का पहला stand alone metal debit card first private infinite launch करने की घोषणा की है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की बात करें तो इसके सीईओ है V Vaidyanathan, headquarter Mumbai Maharashtra, founded in October 2015। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following bank has launched Pride CRMD module app for differently abled employees? तो निम्नलिखित में से किस बैंक ने विकलांग कर्मचारियों के लिए pride CMRD module app launch किया है? तो वो किया है पंजाब नेशनल बैंक ने। Option C Punjab National Bank is the right answer. Punjab National Bank की बात करें, founded in 1894, headquarter New Delhi, MD CEO S S Mallikarjun Rao, tagline है the name you can bank upon. Next question है हमारा, with which bank in collaboration with NPCI launched on the go wearable keychain? तो एनपीसीआई के सहयोग से किस बैंक ने ऑन द गो पहनने योग्य चाबी का गुच्छा लॉन्च किया है? तो वो किया है City Union Bank is the right answer. तो City Union Bank in collaboration with NPCI and its manufacturing partner Sahasi has announced the launch of RuPay on the go contactless wearable keychain for its debit card customers. City Union Bank की बात करें, हेडक्वार्टर है कुंभकोणम और इसके सीईओ कौन है? डॉक्टर एन कंबाकोडी और फाउंडेड इन 1904, 1904 में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which small finance bank has signed a partnership agreement with fintech firm India Gold to launch India's first loan against digital gold? तो किस लघु वित्त बैंक ने डिजिटल गोल्ड पर भारत का पहला ऋण लॉन्च करने के लिए फिनटेक फर्म इंडिया गोल्ड के साथ साझेदारी के साथ एक साझेदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो उसने किए हैं शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक, इसका सही आंसर हो जाएगा। Shivalik Small Finance Bank signed a partnership agreement with fintech firm India Gold to launch India's first loan against digital gold. Shivalik Small Finance Bank का हेडक्वार्टर है नोएडा उत्तर प्रदेश में। इसके एमडी सीईओ है सुवीर कुमार गुप्ता। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which bank has tied up with Swift to provide digital banking solution to clients? तो ग्राहकों को डिजिटल बैंकिंग समाधान प्रदान करने के लिए किस बैंक ने स्विफ्ट के साथ समझौता किया है? तो वो किया है एक्सिस बैंक ने। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Axis Bank. Axis Bank is working with the new digital services to provide Swift to provide comprehensive digital solutions to clients. Axis Bank founded in 3 December 1993, headquarter Mumbai Maharashtra, MD CEO Amitabh Chaudhry और चेयरपर्सन कौन है? श्री राकेश मखीजा। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? एक्सिस बैंक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which bank has empanelled as the banking partner of the state government of Maharashtra? तो किस बैंक को महाराष्ट्र राज्य सरकार के बैंकिंग भागीदार के रूप में सूचीबद्ध किया गया है?
तो वो किया गया है Equitas Small Finance Bank is the right answer of this question. तो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की अगर हम बात करें तो इसका फाउंडेड इन 2016, हेडक्वार्टर चेन्नई तमिलनाडु, एमडी सीईओ है वसुदेवन पठांगी नरसिम्हन और इसका टैगलाइन है इट्स फन बैंकिंग। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which bank has grabbed the top spot in overall digital transaction among large bank for financial year 2021, यानी कि वित्त वर्ष 2020-21 के लिए किस बैंक ने बड़े बैंकों के साथ समग्र डिजिटल लेन देन में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो वो किया है Bank of Baroda. Option D Bank of Baroda is the right answer. Next पे चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which bank has launched the online platform called Trade Immerse to offer digital banking and value added services. तो किस बैंक ने डिजिटल बैंकिंग और मूल्य वर्धित सेवाओं की पेशकश करने के लिए ट्रेड इमर्स नामक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो वो लॉन्च किया है आईसीआईसीआई बैंक ने। ICICI Bank is the right answer. ICICI Bank के एमडी सीईओ है संदीप बख्शी, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र और उसका टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका। किसका? आईसीआईसीआई बैंक का। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which bank integrated the e-NAM to enable digital collections and settlement of funds to various e-NAM beneficiaries, यानी कि विभिन्न ई-नेम लाभार्थियों को डिजिटल संग्रह और धन के निपटान को सक्षम करने के लिए कौन सा बैंक ई-नेम के साथ एकीकृत हुआ है? तो वो हुआ है एचडीएफसी बैंक। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? HDFC Bank is the right answer. तो HDFC Bank today announced an integration with the e-NAM National Agriculture Market, which is an Indian government online trading platform for agriculture commodities. Next question है हमारा, which of which one of the following institution has launched a video life certificate services for pensioners? तो निम्नलिखित में से किस संस्था ने पेंशन भोगियों के लिए वीडियो जीवन प्रमाण पत्र सेवा शुरू की है? वो की है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। राइट राइट आंसर हो जाएगा एसबीआई। तो भारतीय स्टेट बैंक ने पेंशन भोगियों के लिए वीडियो जीवन प्रमाण पत्र सेवा शुरू की है। यह नई सुविधा पेंशन भोगियों को अपने घरों से वीडियो के माध्यम से अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करने की अनुमति देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, with which bank with which payments bank HDFC Limited has partner to offer home loans to promote affordable housing, यानी कि किस भुगतान बैंक के साथ एचडीएफसी लिमिटेड ने किफायती आवास को बढ़ावा देने के लिए गृह ऋण की पेशकश करने के लिए भागीदारी की है? तो वो की है इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक। किसने की है? India Post Payment Bank. HDFC Bank और इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक ने आईपीपीबी के 4.7 करोड़ ग्राहकों को 650 शाखाओं में अपने व्यापक नेटवर्क को और 1.36 लाख से अधिक बैंकिंग एक्सेस पॉइंट्स के माध्यम से एचडीएफसी लिमिटेड के होम लोन की पेशकश करने के लिए एक रणनीतिक साझेदारी की है।
बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की, तो एमडी सीईओ है जे वेंकटरमन और इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक जिसको बोलेंगे शॉर्ट में IPPB was incorporated as payment banking company under section 22 of the banking regulation act 1949 और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट पे चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Which bank has partnered with NPCI to launch RuPay credit card Veer for armed force? तो सशस्त्र बलों के लिए RuPay credit card Veer launch करने के लिए किस बैंक ने एनपीसीआई के साथ भागीदारी की है? तो वो की है कोटक महिंद्रा बैंक ने। किस बैंक ने की है? कोटक महिंद्रा बैंक ने की है। Kotak Mahindra bank founded in 2003, headquarter Mumbai Maharashtra, MD CEO Uday Kotak. Tagline क्या है इसका? Let's make money simple. Next question है हमारा, which bank has signed an MOU with the Indian Navy to offer a defence service salary package under power salute? तो किस बैंक ने पावर सैल्यूट के तहत रक्षा सेवा वेतन पैकेज की पेशकश करने के लिए भारतीय नौसेना के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो किए हैं एक्सिस बैंक ने। Option D Axis bank is the right answer. Next पे चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Which bank with MasterCard, DFC, USAID has launched a hundred million dollar credit facility for Indian MSME? तो MasterCard, DFC, USAID के साथ किस बैंक ने भारतीय MSME के लिए 100 मिलियन डॉलर की क्रेडिट सुविधा शुरू की है? तो वो की है HDFC bank ने। किस बैंक ने की है ये? HDFC bank ने की है। नेक्स्ट पे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है which small finance bank has recently launched QR sound box for payment alerts? तो किस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने हाल ही में भुगतान अलर्ट के लिए क्यूआर साउंड बॉक्स लॉन्च किया है? तो वो किया है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। राइट आंसर हो जाएगा एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक। इसका हेडक्वार्टर है जयपुर राजस्थान में। एमडी सीईओ संजय अग्रवाल, चेयरमैन है राज विकास वर्मा। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की। नेक्स्ट चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Which of the following bank has crossed the market capitalization of Hindustan Unilever to become the fifth largest company by market value? तो निम्नलिखित में से किस बैंक ने हिंदुस्तान यूनिलीवर के बाजार पूंजीकरण को पार कर बाजार मूल्य के हिसाब से पांचवी सबसे बड़ी कंपनी बन गई है? तो वो बन गई है आईसीआईसी बैंक। कौन सी बन गई है? आईसीआईसी बैंक बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which bank has partnered with Centre for Development of Advance Computing CDAC to for cyber security? तो साइबर सुरक्षा के लिए साइबर सुरक्षा के लिए सीडैक के साथ किस बैंक ने साझेदारी की है? तो वो की है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने साइबर सुरक्षा के लिए सीडैक के साथ साझेदारी की है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के बारे में जानते हैं तो उसका founded in 1990, headquarter Mumbai Maharashtra, MD CEO Rajkiran Rai ji और उसका टैगलाइन क्या है? Good people to bank with. Next question है Which of the following bank has announced the launch of NAV e-cash cards on INS Vikramaditya, the largest naval aircraft carrier of India? तो निम्नलिखित में से किस बैंक ने भारत के सबसे बड़े नौसैनिक विमानवाहक पोत आईएनएस विक्रमादित्य पर NAV e-cash card launch करने की घोषणा की है? तो वो की है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। SBI is the right answer of this question. Next question है हमारा Which of the following became the first scheduled private sector banks to collect direct and indirect taxes? तो निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कर एकत्र करने वाला पहला अनुसूचित निजी क्षेत्र का बैंक बन गया है? तो वो बन गया है Kotak Mahindra bank. Next question है हमारा, Which of the following bank has announced in October 2021 to launch micro ATM across India? तो निम्नलिखित में से किसने अक्टूबर 2021 में पूरे भारत में माइक्रो एटीएम शुरू करने की घोषणा की है? तो माइक्रो एटीएम शुरू करने की घोषणा किसने करी है? कोटक महिंद्रा बैंक ने शुरू करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Yes Bank has recently tied up with, with, with which payment network to offer the credit card to, to its customers? यानी कि यस बैंक ने हाल ही में अपने ग्राहकों को क्रेडिट कार्ड प्रदान करने के लिए किस भुगतान नेटवर्क के साथ समझौता किया है? तो वो किया है वीजा के साथ किया है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है other financial news. Other financial news हम कवर करेंगे इसमें हमारे लास्ट सिक्स मंथ की, जिसमें हमने अक्टूबर से मार्च तक के क्वेश्चन लिए हैं। ये एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, Which of the following asset management company has recently appointed T.S. Ramakrishnan as its MD and CEO? तो निम्नलिखित में से किस परिसंपत्ति प्रबंधन कंपनी ने हाल ही में टी.एस. रामाकृष्णन को अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? तो वो किया है एलआईसी म्यूचुअल फंड्स ने। किसने किया है? LIC mutual fund is the right answer of this question. Next पे चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which insurance company has launched Dog Health Cover, a comprehensive health insurance for pet dogs and a digital campaign named Oh My Dog? यानी किस बीमा कंपनी ने डॉग हेल्थ कवर पालतू कुत्तों के लिए एक व्यापक स्वास्थ्य बीमा ओ माई डॉग नामक एक डिजिटल अभियान शुरू किया है? तो वो क्या है? Future Generali India Insurance. Right answer हो जाएगा ऑप्शन डी। एफजीआईआई की बात करें तो सीईओ है अनूप राव, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई महाराष्ट्र में, फाउंडेड इन 2000। इसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको दिए गए हैं, आपने इनको जरूर पढ़ना है लाइन बाय लाइन। नेक्स्ट पे चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which mutual fund has launched a women-led financial empowerment initiative Lakshmi for Lakshmi? यानी कि किस म्यूचुअल फंड ने महिलाओं के नेतृत्व वाली वित्तीय सशक्तिकरण पहल लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी शुरू की है? तो वो की है एचडीएफसी म्यूचुअल फंड ने। एचडीएफसी म्यूचुअल फंड ने महिलाओं के नेतृत्व वाली वित्तीय सशक्तिकरण पहल लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी शुरू की है, जो एक अनोखी मिस्ड कॉल सेवा के माध्यम से महिला इन्वेस्टर्स को उनके पास एक महिला वित्तीय विशेषज्ञ से जोड़ेगी। नेक्स्ट पे चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of these is not a part of All India Financial Institution AIFI under RBI? निम्नलिखित में से कौन RBI के तहत अखिल भारतीय वित्तीय संस्थान का हिस्सा नहीं है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सेबी। सेबी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो presently RBI has four AIFI under its namely Exim Bank, NABARD, NHB and SIDBI. NABIFID will be the fifth AIFI under RBI. Important point है कि कौन कौन से हैं इसमें एआईएफआई, तो याद रखिएगा एक्सिम बैंक है, नाबार्ड है, एनएचबी एंड सिडबी है। और अब कौन सा इंक्लूड हो गया है इसमें?
इसमें कौन सा अब जो है जिसकी हम बात कर रहे हैं वो क्या हो गया NABIFID। तो चेयरमैन कौन है इसके? केवी कामत। NABIFID के कौन है चेयरमैन? वो है केवी कामत। नेक्स्ट पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the interest rate fixed by EPFO on provident fund deposits for the financial year 21-22। तो वित्तीय वर्ष 21-22 के लिए भविष्य निधि जमा ईपीएफओ द्वारा निर्धारित ब्याज दर क्या है? तो वो है 8.10% is the right answer. Next question है which bank has partnered with software company Tone Tech for voice से यूपीआई पेमेंट सर्विस। किस बैंक ने वॉइस से यूपीआई भुगतान सेवा के लिए सॉफ्टवेयर कंपनी टोन टेक के साथ भागीदारी की है? तो वो की है एनएसडीएल पेमेंट्स बैंक ने। किसने की है? एनएसडीएल पेमेंट्स बैंक ने। नेक्स्ट पे चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Which is the first fintech to receive RBI's PPI interoperability guidelines? तो RBI के PPI interoperability दिशा निर्देशों को प्राप्त करने वाला पहला फिनटेक कौन सा है? तो वो है लिव क्विक। कौन सा है? लिव क्विक है। तो लिव प्रीपेड भुगतान साधन पीपीआई जारी करता लिव क्विक ने घोषणा की कि उसने अपने प्रीपेड भुगतान साधनों के लिए पूर्ण अंतर संचालन हासिल कर लिया है, जैसा कि RBI द्वारा अनिवार्य है। बात करें लिव क्विक की तो फाउंडेड इन 2012, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र, को फाउंडर सीईओ कौन है? मोहित लवलानी। अदर को फाउंडर है युधाजीत नागसेन। नेक्स्ट पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Mahila Money and Transco prepaid payment instruments have launched Mahila Money prepaid card with which company? तो महिला मनी और ट्रांसको प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट ने किस कंपनी के साथ महिला मनी प्रीपेड कार्ड लॉन्च किया है? तो वो किया है वीजा के साथ। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? वीजा। ट्रांसकॉम इंटरनेशनल लिमिटेड की बात, बात करें तो स्टैब्लिशमेंट है इसका 1994, हेडक्वार्टर है दिल्ली और इसके एमडी कौन है? गोपाल शर्मा। कौन है? Gopal Sharma. Next, what is the upper limit of an UPI lite payment transaction? तो यूपीआई लाइट भुगतान लेन देन की ऊपरी सीमा क्या है? तो इसकी है रुपीज 200। कितनी है? 200 रुपये। नेक्स्ट पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा POPS is India first intelligent messenger, which entity has launched this facility? तो पॉप्स भारत का पहला इंटेलिजेंट मैसेंजर है, किस इकाई ने इस सुविधा को लॉन्च किया है? इसको लॉन्च किया है पेटीएम मनी ने। किसने लॉन्च किया है इसको? पेटीएम मनी ने लॉन्च किया है। पेटीएम मनी के सीईओ कौन है? वरुण श्रीधर इसके सीईओ है। लोकेशन है इसका हेडक्वार्टर की बेंगलुरु और फाउंडेड इन 20 ऑफ सितंबर 2017। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? पेटीएम मनी की। नेक्स्ट है SPMCIL has set up two new bank note printing lines, where are these two located? तो SMPCIL के दो नए बैंक नोट प्रिंटिंग लाइनों की स्थापना की है। ये दोनों कहाँ पर स्थित है? ये दोनों नासिक एंड देवास में स्थित हैं। कहाँ पे हैं? नासिक एंड देवास। किसकी? SMPCIL full form क्या है? Security printing and minting corporation of India limited.
इसके चेयरमैन कौन है? S M P S P M C I L के चेयरमैन एमडी हैं Tripti Patra Ghosh and founded in tenth of February 2006। Next question है हमारा, in the phase 1 bank will transfer 50 NPA accounts worth dash to National Asset Reconstruction Company Limited NARCL in financial year 22। तो चरण 1 में बैंक वित्त वर्ष 2012 में डैश मूल्य के 15 एनपीए खाते National Asset Reconstruction Company Limited को हस्तांतरित करेंगे। तो कितना करेंगे? Rupees 50,000 crore is the right answer of this question. Next पे चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the centre has reduced the agri cess for crude palm oil from dash to 5%। तो केंद्र ने कच्चे पाम तेल के लिए कृषि उपकर को डैश से घटकर 5% कर दिया है। कितना कर दिया है? 7.5 से घटाकर कितना कर दिया है? 5% कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, CBI has recently registered the biggest ever bank fraud case by which company? तो सीबीआई ने हाल ही में किस कंपनी द्वारा बैंक धोखाधड़ी का सबसे बड़ा मामला दर्ज किया है? तो वो किया है एपीजी शिपयार्ड। राइट आंसर क्या हो जाएगा? APG shipyard is the right answer. Next question है हमारा, the RBI stated that the certificate of authorization of payment system operators dash has been cancelled. तो भारतीय रिजर्व बैंक ने कहा कि भुगतान प्रणाली संचालकों का प्रमाण पत्र डैश रद्द कर दिया गया है। तो क्या है? Muthoot vehicle and asset finance limited, Eco India finance service limited जो है इन कंपनियों का लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, NPCI Bharat Bill Pay Limited has launched a unified presentment management system to simplify recurring bill payments. Who is the present CEO of NPCI Bharat Bill Pay Limited NBBL? तो NPCI Bharat Bill Pay Limited के आवर्ती बिल भुगतान को सरल बनाने के लिए एक एकीकृत प्रस्तुति प्रबंधन प्रणाली लॉन्च की है। NPCI Bharat bill pay limited के वर्तमान सीईओ कौन है? तो वो है नुपुर चतुर्वेदी। कौन है इसके वर्तमान में CEO? Nupur Chaturvedi. Next question है, which mutual fund has launched India first auto exchange traded fund TETF? तो किस म्यूचुअल फंड ने भारत का पहला auto exchange traded fund launch किया है? तो वो किया है निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड ने। Option D is the right answer. Next question है, which insurance company has continue to be identify as domestically systematically important insurer for 21-22? तो किस बीमा कंपनी ने 2021-22 के लिए घरेलू व्यवस्थित रूप से महत्वपूर्ण बीमाकर्ताओं के रूप में पहचानना जारी रखा है? तो all of the above is the right answer, यानी कि LIC, General Insurance Corporation, New India Assurance, सब इसके सही आंसर हो जाएंगे। तो option D is the right answer of this question. Next question है हमारा, the Indian government will hold about dash of the total outstanding shares of the Vodafone Idea. Bharat सरकार वोडाफोन आइडिया के कुल बकाया शेयरों का लगभग कितना परसेंट धारण करेगी? तो वो करेगी 35.8% is the right answer. Next question है, Yes mutual fund renamed as Dash Yes mutual fund का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो उसका नाम क्या कर दिया गया है? White Oak Capital Mutual Fund. Yes mutual fund का नाम क्या हो गया है? White Oak Capital Mutual Fund इसका नया नाम हो गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, the cabinet, the union cabinet approved infusion of dash crore rupees in IREDA, यानी कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इरेडा डैश करोड़ रुपए डालने की मंजूरी दी है। कितनी दी है? 1500 करोड़ रुपए is the right answer of this question. IREDA क्या फुल फॉर्म है? Indian Renewable Energy Development Agency Limited. Next question है, IIM K Life sign MOU with which bank to disburse loan up to 50 crore rupees for startups. तो IIM के लाइव ने स्टार्टअप्स के लिए 50 करोड़ रुपए तक के ऋण वितरित करने के लिए किस बैंक के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो किए हैं इंडियन बैंक के साथ। किस बैंक के साथ किए हैं? इंडियन बैंक के साथ किए हैं। नेक्स्ट है, Click Pay is a facility launched by which company for customers to pay recurring online bills easily and conveniently, यानी कि क्लिक पे किस कंपनी द्वारा आपने ग्राहकों को आवर्ती ऑनलाइन बिलों का आसानी से और आसानी से भुगतान करने के लिए शुरू की गई एक सुविधा है? तो मोबीक्विक इसका सही आंसर हो जाएगा। MobiKwik is the right answer of this question. Next question है हमारा, Which of the following has launched a mobile app Sarthi based on investors education in Mumbai, Maharashtra? तो निम्नलिखित में से किसने मुंबई महाराष्ट्र में निवेशक शिक्षा पर आधारित एक मोबाइल ऐप सारथी लॉन्च किया है? तो वो किया है सेबी ने। किसने किया है? सेबी ने। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, Which general insurance company has partnered with Tropogo for the distribution of a drone insurance product? तो ड्रोन बीमा उत्पाद के वितरण के लिए किस सामान्य बीमा कंपनी ने ट्रोपोगो के साथ भागीदारी की है? तो वो की है Bajaj Allianz General Insurance Company ने। Bajaj Allianz General Insurance Company की बात करें, फाउंडेड इन 2001, हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र। एमडी सीईओ कौन है? तपन सिंघल। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? बजाज एलियांज जनरल इंश्योरेंस की। नेक्स्ट है, which of the following has become the first certified tokenization service for NPCI tokenization system to support tokenization of RuPay card? तो निम्नलिखित में से कौन रुपे कार्ड के टोकनाइजेशन का समर्थन करने के लिए एनपीसीआई टोकनाइजेशन सिस्टम के लिए पहली प्रमाणित टोकन सेवा बन गई है? तो वो कौन सी बन गई है? पेफी। कौन सी बन गई है? Payfee is the right answer of this question. NPCI की बात करें तो फाउंडेड इन 2008, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र, एमडी सीईओ कौन है? दिलीप अस्बे। किसकी बात हो रही है? एनपीसीआई की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which company has launched voice trading powered by artificial intelligence AI, यानी किस कंपनी को एआई द्वारा संचालित वॉइस ट्रेडिंग शुरू की है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Paytm Money is the right answer of this question. Next पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which country has plan to establish world's First bitcoin city, किस देश ने दुनिया का पहला बिटकॉइन सिटी स्थापित करने की योजना बनाई है? तो बनाई है अल साल्वाडोर ने। किसने बनाई है? अल साल्वाडोर ने बनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has recently launched a commemorative coin celebrating the life and legacy of Mahatma Gandhi, यानी कि किस देश ने हाल ही में महात्मा गांधी के जीवन और विरासत का जश्न मनाते हुए एक स्मारक सिक्का लॉन्च किया है? तो वो किया है यूके, यूनाइटेड किंगडम, इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following company recently launched tokenization solution SafeCard to help user meets RBI norms? तो निम्नलिखित में से किस कंपनी ने हाल ही में उपयोगकर्ता को RBI के मानदंडों को पूरा करने में मदद करने के लिए टोकन समाधान सेफ कार्ड लॉन्च किया है? तो वो किया है फोन पे ने। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Option D, PhonePe is the right answer. CEO कौन है फोन पे के? समीर निगम। हेडक्वार्टर है बेंगलुरु, कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which company has launched the NTS platform for tokenization of card? तो कार्ड के टोकन के लिए किस कंपनी ने एनटीएस प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो वो किया है एनपीसीआई ने। किसने किया है? एनपीसीआई ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which fintech company has recently announced its entry into the buy now pay later category with the launch of post pay? तो किस फिनटेक कंपनी ने हाल ही में पोस्ट पे के लॉन्च के साथ बाय now पे लेटर श्रेणी में प्रवेश की घोषणा की है? तो वो की है भारत पे ने। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसको? भारत पे इसका सही आंसर है। भारत पे के सीईओ कौन है? Ashneer Grover. Headquarter New Delhi, founded in 2018। Next question है हमारा, according to report to a report of NASSCOM, the crypto industry in India has the potential to add 184 billion dollar of economic value in the form of investment and cost saving by dash. तो नैसकॉम की रिपोर्ट के अनुसार भारत में क्रिप्टो उद्योग में निवेश और लागत बचत के रूप में डैश तक 184 बिलियन डॉलर का आर्थिक मूल्य जोड़ने की क्षमता है। तो कितनी है? 2030 इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नैसोकेम की बात करें, चेयरपर्सन है Rekha M Menon, headquarter New Delhi, founded first of March 1988। Next question है, what is the paid up capital of India debt resolution company limited IDRCL setup by the government of managing bad loans? तो खराब ऋणों के प्रबंधन के लिए सरकार द्वारा स्थापित India debt resolution company limited की चुकता पूंजी क्या है? तो वो है 80.5 lakh rupees is the right answer of this question. Next पे चलेंगे। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो क्या है? Scheme and campaign related to banking oblique financial sector. तो इसमें हम last 6 मंथ के जो भी Banking के Financial Sector के हमारे स्कीम एंड कैंपेन से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, Which health insurance company has launched Star Women Care Insurance Policy? तो किस स्वास्थ्य बीमा कंपनी ने Star Women Care insurance company launch की है? तो वो किस, किसने किया है? Star Health and Allied Insurance Company ने। Option D is the right answer of this question. तो Star Health and Allied Insurance Company Limited एक स्वास्थ्य बीमा कंपनी ने स्टार महिला देखभाल बीमा पॉलिसी लॉन्च की है। यह एक महिला केंद्रित व्यापक स्वास्थ्य कवर है जो विशेष रूप से महिलाओं के जीवन के हर चरण में स्वास्थ्य संबंधित जरूरतों की रक्षा के लिए डिजाइन किया गया है। किसने लॉन्च किया है? Star Health and Allied Insurance Company. बात करें Star Health and Allied Insurance Company की तो स्टैब्लिशमेंट 2006, हेडक्वार्टर चेन्नई तमिलनाडु है और इसके सीईओ कौन, डायरेक्टर सीईओ कौन है? जगन्नाथन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Which of the following has announced the launch of its green deposits program enabling institution to support sustainable projects? तो निम्नलिखित में से किसने स्थायी परियोजनाओं का समर्थन करने के लिए संस्थानों को सक्षम बनाने के लिए अपने हरित जमा कार्यक्रम को शुरू करने की घोषणा की है? तो वो की है डीबीएस बैंक ने। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? DBS bank. नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, UPI safety and awareness week 2022 how long will be celebrated? तो UPI safety and awareness week 2022 कब से कब तक मनाया जाएगा? तो ये 1 से 17 फरवरी तक मनाया गया है। कौन सा? UPI safety and awareness week 2022। Next पे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, with which bank did the Tata Power launch Surya Shakti cell for financing solar projects? तो टाटा पावर ने सौर परियोजनाओं को वित्त पोषण के लिए सूर्य शक्ति सेल लॉन्च किया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? State Bank of India is the right answer of this question. Next question है, what was the total corpus under the PM CARES fund in 2021? तो 2020-21 में पीएम केयर्स फंड के तहत कुल कितनी राशि थी? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Option C is the right answer, दस हजार नौ सौ नब्बे point one seven crore rupees is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, Which of the following has collaborated with PhonePe, AWS and EY to organize 3 week long virtual summit FinTech Open? तो निम्नलिखित में से किसने PhonePe, AWS और EY के साथ मिलकर 3 सप्ताह तक चलने वाले वर्चुअल समिट फिनटेक ओपन का आयोजन किया है? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? NITI Aayog is the right answer of this question. चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which organisation has launched the Jeeva programme to promote natural farming? तो प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए किस संगठन ने जीवा कार्यक्रम शुरू किया है? तो वो किया है नाबार्ड ने। नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है? National Bank for Agriculture and Rural Development. NABARD की बात करें हम तो नाबार्ड का एस्टेब्लिशमेंट हुआ है फॉर्मेशन जुलाई 12 1982, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र और इसके चेयरमैन है जी आर चिंटाला यानी कि गोविंदा राजुलु चिंटाला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who has launched the first color souvenir coin on Panchatantra on the occasion of the 17th Foundation Day of Security Printing and Minting Corporation of India Limited? तो SPMCIL Security Printing and Minting Corporation of India Limited के सत्रहवें स्थापना दिवस के अवसर पर पंचतंत्र का पहला रंगीन स्मारिका सिक्का किसने लॉन्च किया है? तो वो किया है निर्मला सीतारमण, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the agri infinity programme has been launched by which bank to develop digital financial solutions for the food and agriculture ecosystem. तो खाद्य और कृषि पारिस्थितिकी तंत्र के लिए डिजिटल वित्तीय समाधान विकसित करने के लिए किस बैंक द्वारा एग्री इन्फिनिटी कार्यक्रम शुरू किया गया है? तो वो किया गया है यस बैंक के द्वारा। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Yes Bank. Yes Bank is the right answer. Next पे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the waste to wealth creation programme of SIDBI has been launched in which state? तो सिडबी का waste to wealth creation programme किस राज्य में शुरू किया गया है? तो वो शुरू किया गया है वेस्ट बंगाल में। सिडबी की बात करें, founded in second of April 1990, headquarter है लखनऊ और उसके चेयरमैन और एमडी कौन है? शिवा सुब्रमण्यम रमन। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? सिडबी की। सिडबी जो है इसकी establishment, MD, chairman and headquarters. Next पे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which bank has launched Mahila Mitra Plus saving scheme for women? तो महिलाओं के लिए बचत योजना महिला मित्र प्लस किस बैंक द्वारा लॉन्च की गई है? तो फेडरल बैंक के द्वारा ये योजना लॉन्च की गई है। फेडरल बैंक की बात करें तो Federal Bank founded in twenty third of April 1931, headquarter Aluva Kerala, MD CEO Shyam Srinivasan, tagline है इसका your perfect banking partner. Next है, which payment banks has partnered with NPCI Bharat Bill Pay Limited to facilitate pan India doorstep bill payment services? तो pan India doorstep bill भुगतान सेवा की सुविधा के लिए किस बैंक ने NPCI Bharat bill pay limited के साथ भागीदारी की है? तो वो की है India Post Payment Bank is the right answer, option B. तो IPPB founded in two thousand eight, 2008 और इसकी जो हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली और इसके एमडीसीओ हैं जे वेंकट रमू और टैगलाइन क्या है इसका? आपका बैंक आपके द्वार। नेक्स्ट पे चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank has been conferred with two Digidhan award institution institute to MEITY for the highest Bhim UPI transaction under the private sector bank category? तो निजी क्षेत्र के बैंक की श्रेणी के तहत उच्चतम भीम यूपीआई लेन देन के लिए किस बैंक को MEITY द्वारा स्थापित दो डिजिधन पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है? तो वो किया गया है कर्नाटका बैंक को। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Karnataka bank is the right answer. तो कर्नाटका बैंक लिमिटेड के चेयरमैन है प्रदीप कुमार पंजा, हेडक्वार्टर है Bengaluru, founded in eighteenth of February 2024। Next question है हमारा, hashtag care for hockey campaign has been launched by, यानी कि हैशटैग केयर फॉर हॉकी अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो वो किया गया है बजाज एलियांज जनरल इंश्योरेंस के द्वारा। बजाज एलियांज जनरल इंश्योरेंस की बात करें तो इसका फाउंडेड इन 2001, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र और सीईओ एमडी कौन है? तपन सिंघल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has topped the Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana list with highest number of bank accounts? तो सबसे अधिक बैंक खातों के साथ प्रधानमंत्री जन धन योजना सूची में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो उत्तर प्रदेश इसमें शीर्ष पर है। टॉप कौन सा स्टेट है? उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who has launched two initiative customer centric initiative of the Reserve Bank of India? तो भारतीय रिजर्व बैंक की दो नवीन ग्राहक केंद्रित पहल किसने शुरू की है? तो वो की है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। Option A is the right answer. Next question है हमारा, the campaign title मुंह बंद रखो has been launched by which banks to raise awareness on fraud prevention? तो धोखाधड़ी की रोकथाम के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए किस बैंक द्वारा मुंह बंद रखो नामक अभियान शुरू किया गया है? किसके द्वारा शुरू किया गया है ये अभियान? ये शुरू किया गया है एचडीएफसी बैंक के द्वारा। HDFC bank is the right answer. तो मुंह बंद रखो कैंपेन शुरू किया है एचडीएफसी बैंक ने। किसने शुरू किया है? To, to raise the campaign, to raise the awareness on fraud prevention in support of International Fraud, Fraud Awareness Week 2021. Next पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which life insurance company has introduced Saral Bachat Bima plan? किस जीवन बीमा कंपनी ने सरल बचत बीमा योजना शुरू की है? तो वो की है India First Life Insurance Company. Option B is the right answer. तो इंडिया फर्स्ट लाइफ एमडी और सीईओ कौन है इसके? एम विशाखा। हेडक्वार्टर है Mumbai Maharashtra, founded in sixteen of November 2009। Next पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एनएबी संरक्षण is wholly owned subsidiary of which organisation? तो एनएबी संरक्षण किस संगठन की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है? तो वो है नाबार्ड की। राइट आंसर क्या हो जाएगा? नाबार्ड इसका सही आंसर है। Next, which bank has launched six S campaign under the customer outreach programme? तो ग्राहक आउटरीच कार्यक्रम के तहत किस बैंक ने सिक्स एस अभियान शुरू किया है? तो वो किया है पंजाब नेशनल बैंक ने। किस बैंक ने किया है? पंजाब नेशनल बैंक ने किया है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है agreement and partnership of banking and financial. जो हमारे एग्रीमेंट्स एंड partnership क्वेश्चन है लास्ट सिक्स मंथ के, वो हम इस टॉपिक में कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, Which of the following company has partnered with SBI Payments as an extension of its flagship campaign Team Cashless India? निम्नलिखित में से किस कंपनी ने अपने प्रमुख अभियान टीम कैशलेस इंडिया के विस्तार के रूप में एसबीआई पेमेंट्स के साथ भागीदारी की है? तो वो की है मास्टर कार्ड ने। Option A Mastercard is the right answer. Mastercard की अगर हम बात करें तो Mastercard founded in sixteen of December 1966 US, headquarter New York US. CEO कौन है इसके? माइकल माइबैक। और मास्टर कार्ड एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन है? अजय बांगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Bharti Airtel has joined hands with which banks to launch a co-branded credit card to strengthen the growth of India digital ecosystem? तो भारती एयरटेल ने भारत के डिजिटल इकोसिस्टम के विकास को मजबूत करने के लिए को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने के लिए किस बैंक के साथ हाथ मिलाया है? तो वो है एक्सिस बैंक। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Axis Bank is the right answer. Next पे चलेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा BCCI India Premier League. BCCI Indian Premier League IPL Governing Council has announced dash as an official partner for the Tata IPL 2022। तो बीसीसीआई की इंडियन प्रीमियर लीग की संचालन परिषद ने टाटा आईपीएल 2022 के लिए एक आधिकारिक भागीदार के रूप में डैश की घोषणा की है, तो वो की है RuPay. RuPay is the right answer of this question. Next पे चलेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Zeta has partnered with which of the following company to power next gen credit processing for banks fintech? तो जेटा ने बैंकों फिनटेक के लिए नेक्स्ट जेन क्रेडिट प्रोसेसिंग को पावर देने के लिए निम्नलिखित में से किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो वो की है मास्टर कार्ड के साथ। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Master card. नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Payment tech startup Agilent Technology has been acquired by. तो पेमेंट टेक स्टार्टअप एजिलेंट टेक्नोलॉजी का अधिग्रहण किसके द्वारा किया गया है? तो रेजर पे के द्वारा इसका अधिग्रहण किया गया है। Option A is the right answer. Razorpay के सीईओ कौन है? Harshil Mathur, founded in 2013। Next question है हमारा, Chennai Super Kings has partnered with which bank for a co branded credit card? तो चेन्नई सुपर किंग्स ने किस बैंक के साथ को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड के लिए की साझेदारी की है? वो की है आईसीआईसीआई बैंक के साथ। किसके साथ की है? आईसीआईसीआई बैंक के साथ की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ola recently sign an agreement to acquire neo bank Avail Finance. तो who is the CEO of Ola? Ola ने हाल ही में नियो बैंक अवेल फाइनेंस के अधिग्रहण के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ओला के सीईओ कौन है? तो इसका सीईओ है भाविश अग्रवाल। कौन है ओला के सीईओ? वो है भाविश अग्रवाल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which tech giant has partnered with Bharti Airtel to invest one billion dollar to accelerate the growth of India's digital ecosystem? तो भारत के डिजिटल पारिस्थितिकी तंत्र के विकास में तेजी लाने के लिए किस टेक जायंट ने भारती एयरटेल के साथ एक अरब अमेरिकी डॉलर का निवेश करने के लिए साझेदारी की है? तो वो की है गूगल। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Google is the right answer of this question. Next पे चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which entity has partnered with NPCI to enable Indian customers with an Active UPI ID to receive real time international payments. तो रियल टाइम अंतर्राष्ट्रीय भुगतान प्राप्त करने के लिए भारतीय ग्राहकों को एक सक्रिय यूपीआई आईडी के साथ सक्षम करने के लिए एनपीसीआई के साथ किस इकाई ने साझेदारी की है? तो क्या राइट आंसर हो जाएगा उसका? TerraPay is the right answer of this question. Next पे हम चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Vedanta limited has tied up a facility of rupees eight thousand crore with which bank? तो वेदांत लिमिटेड ने किस बैंक के साथ 8000 करोड़ रुपए की सुविधा का करार किया है? तो वो किया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। सीईओ है Rajkiran Rai ji. Founded eleventh of November 1919 in Mumbai. Next question है हमारा, which of the following companies recently bought Destiny game developer Bungie of rupees of sorry of dollar 3.6 billion? तो निम्नलिखित में से किस कंपनी ने हाल ही में डेस्टिनी गेम डेवलपर बंगी को 3.6 बिलियन डॉलर में खरीदा है? तो वो खरीदा है सोनी। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Sony is the right answer of this question. Next पे हम चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which insurance company has tied up with the policybazaar.com to digitally offer a wide range of life insurance and investment products? तो पॉलिसी बाजार के साथ किस बीमा कंपनी ने करार किया है? पॉलिसी बाजार डॉट कॉम डिजिटल रूप से जीवन बीमा और निवेश उत्पादों की एक विस्तृत श्रृंखला की पेशकश करेगा। राइट आंसर क्या है? Life insurance corporation is the right answer. LIC is the right answer. LIC की अगर हम बात करें तो फाउंडेड इन 1956, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र। चेयरपर्सन कौन है एलआईसी के? M R Kumar. Next पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which general insurance company has signed an agreement with Cars 24 financial services private limited? तो किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने cars 24 financial services private limited के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो किए हैं Kotak Mahindra general insurance company is the right answer. Next पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which insurance company has recently partnered with Airtel Payments Bank to offer cyber security insurance? तो साइबर सुरक्षा बीमा की पेशकश करने के लिए हाल ही में किस कंपनी ने एयरटेल पेमेंट बैंक के साथ भागीदारी की है? तो वो की है आईसीआईसी लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस ने। राइट आंसर क्या है? ICICI Lombard general insurance. ICICI Lombard general insurance की बात करें तो हेडक्वार्टर है इसका मुंबई महाराष्ट्र। एमडी सीईओ कौन है इसके? भार्गवा दास गुप्ता। और एयरटेल पेमेंट्स बैंक के MD CEO Anubhrata Biswas, headquarter New Delhi, founded in January 2017। Next question है, which company has bought majority stake in Malaysian payment startup named Klik? तो किस कंपनी ने कर्लिक नामक मलेशियाई भुगतान स्टार्टअप में बहुमत हिस्सेदारी खरीदी है? तो वो खरीदी है रेजर पे। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Razorpay is the right answer.
नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which bank has recently partnered with Creditas Solutions to launch its new collections platform? तो हाल ही में किस कंपनी ने अपना न्यू कलेक्शंस प्लेटफॉर्म लॉन्च करने के लिए क्रेडिटर सॉल्यूशंस के साथ साझेदारी की है? तो वो की है आरबीएल बैंक ने। किसने की है? आरबीएल बैंक इसका सही आंसर है। RBL bank founded in 1943, headquarter है इसका मुंबई महाराष्ट्र। और इस आरबीएल बैंक का फुल फॉर्म क्या है? रत्नाकर बैंक लिमिटेड। और इसके एमडीसीओ है राजीव आहूजा। टैगलाइन क्या है? अपनों का बैंक। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? आरबीएल बैंक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which insurance company has inaugurated DigiZone at Bandra Kurla Complex, Mumbai, Maharashtra as part of its effort to enhance its digital footprint? तो किस बीमा कंपनी ने अपने डिजिटल फुटप्रिंट को बढ़ाने के प्रयास के तहत बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स मुंबई महाराष्ट्र में डिजीजोन का उद्घाटन किया है? तो वो किया है life insurance corporation of India, यानी कि LIC is the right answer. Next पे चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following company is set up to acquire 100% stake in Alice India and Green Investment? तो निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी एलिस इंडिया और ग्रीन इन्वेस्टमेंट में 100% हिस्सेदारी हासिल करने के लिए तैयार है? तो वो है टेक महिंद्रा। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? टेक महिंद्रा इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Lazy Pay by PayU Finance has partnered with which banks to launch Lazy Card, a prepaid payment instrument backed by a credit line that works on the Visa payment network. तो PayU Finance द्वारा Lazy Pay ने Lazy Card launch करने के लिए किस बैंक के साथ भागीदारी की है, जो एक प्रीपेड भुगतान साधन है जो एक क्रेडिट लाइन द्वारा समर्थित है, जो वीजा भुगतान नेटवर्क पर काम करता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एसबीएम बैंक इसका सही आंसर हो जाएगा। Option C SBM bank is the right answer. बात करें हम एसबीएम बैंक की, तो SBM bank incorporated first December 2018, headquarter Mumbai Maharashtra. इसके सीईओ एमडी कौन है? सिद्धार्थ रथ। नेक्स्ट पे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which payments has which payments bank has collaborated with Park Plus to offer FASTag based smart parking solutions? तो फास्टैग आधारित स्मार्ट पार्किंग समाधान की पेशकश करने के लिए किस पेमेंट्स बैंक ने पार्क प्लस के साथ सहयोग किया है? तो वो किया है एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Airtel payments bank is the right answer. Airtel payment bank. Next पे हम चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, with which of the following has Indifi technology collaborated to offer instant digital credit to small merchants? तो छोटे व्यापारियों को तत्काल डिजिटल क्रेडिट प्रदान करने के लिए इंडिफी टेक्नोलॉजी ने निम्नलिखित में से किसके साथ सहयोग किया है? तो वो किया है गूगल पे के साथ। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Google Pay is the right answer. Next हमारा जो क्वेश्चन है, Air India has been acquired by Tata Sons for what deal price? तो टाटा सन्स द्वारा एयर इंडिया का अधिग्रहण किस सौदे की कीमत पर किया गया है? तो वो किया गया है रुपीज एटीन थाउजेंड करोड़, अठारह हजार करोड़ रुपए is the right answer.
टाटा ग्रुप के फाउंडर हैं जमशेद जी टाटा। है इसका फाउंडर इन 1816 मुंबई, हेडक्वार्टर भी कहाँ पे है इसका? मुंबई में। नेक्स्ट पे हम चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Air India, sorry next question है हमारा which telecom enterprises in India has become the first in the industry to go live with UPI autopay, यानी कि भारत में कौन सा दूरसंचार उद्यम यूपीआई ऑटोपे के साथ लाइव होने वाला उद्योग का पहला उद्यम बन गया है? तो वो बन गया है जियो। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Jio is the right answer of this question. Next पे हम चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which of the following bank has launched a fitness watch debit card in tie up with GOQii, यानी कि निम्नलिखित में से किस बैंक ने गुकी के साथ टाई अप करने करके fitness watch debit card launch किया है? तो वो किया है सिटी यूनियन बैंक ने। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? City Union Bank is the right answer of this question. City Union Bank का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कुंभकोणम में, और इसके सीईओ हैं डॉक्टर एन कमकोड़ी और फाउंडेड इन नाइनटीन फोर, उन्नीस सौ चार में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है The following bank has entered into a bank insurance partnership with Star Health and Allied Insurance Corporation Limited. तो निम्नलिखित में से किस बैंक ने Star Health and Allied Insurance Company Limited के साथ एक बैंक इंश्योरेंस साझेदारी में प्रवेश किया है? तो वो किया है फेडरल बैंक ने। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Federal bank. नेक्स्ट पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which life insurance company has become first Indian insurance company to sign United Nations Supported Principles for Responsible Investment UNPRI? कौन सी जीवन बीमा कंपनी संयुक्त राष्ट्र समर्थित सिद्धांतों के लिए जिम्मेदार निवेश यूपीआई पर हस्ताक्षर करने वाली पहली भारतीय बीमा कंपनी बन गई है? तो वो बन गई है ICICI Prudential Life Insurance. ICICI Prudential Life Insurance की बात करें तो स्टैब्लिश्ड 2000, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र, एमडी सीईओ कौन है इसके? नारायण श्रीनिवासा कन्नन। नेक्स्ट पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which payment bank has partnered with MoneyGram to enable international fund transfer, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय फंड ट्रांसफर को सक्षम करने के लिए किस पेमेंट्स बैंक ने मनीग्राम के साथ साझेदारी की है? तो वो की है पेटीएम पेमेंट्स बैंक ने। Option A is the right answer. Next पे हम चलेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है SIDBI has entered into a partnership with which of the following to help MSMEs. तो सिडबी ने एमएसएमई की मदद के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ साझेदारी की है? तो वो की है गूगल इंडिया के साथ। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Google India. नेक्स्ट पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Google Pay has tied up with which general insurance company to offer health insurance? तो गूगल पे ने स्वास्थ्य बीमा की पेशकश करने के लिए किस सामान्य बीमा कंपनी के साथ करार किया है? तो वो किया है SBI जनरल इंश्योरेंस कंपनी के साथ। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस की बात करें तो founded in twenty twenty four of Feb 2009, headquarter Mumbai Maharashtra. MD CEO कौन है? प्रकाश चंद्र कांडपाल। नेक्स्ट पे हम चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Indus Money has tied up with which bank to for the first gold loan cum lending partnership. तो इंडल मनी ने पहली गोल्ड लोन सह उधार साझेदारी के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो वो किया है इंडसइंड बैंक के साथ। Option B is the right answer. बात करें इंडल मनी की तो इसके ईडी एंड सीईओ है उमेश मोहनन और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। इंडसइंड बैंक का हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र एंड इसके सीईओ है सुमन कटपालिया। टैगलाइन है इंडसइंड बैंक का we make you feel richer. अब फाउंडर कौन है? SP Hinduja. April 1994 Mumbai is founded. Next पे हम चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Dash has announced a tie-up with One Card for a mobile first credit card that targets the country young tech savvy population. यानी कि डैश ने मोबाइल फर्स्ट क्रेडिट कार्ड के लिए वन कार्ड के साथ गठजोड़ की घोषणा की है जो देश की युवा तकनीक प्रेमी आबादी को लक्षित करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Federal Bank is the right answer of this question. Next पे हम चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Dash and SBI card launch co-branded RuPay contactless credit card offering fuel and other benefits. यानी कि डैश और एसबीआई कार्ड ने सह branded RuPay contactless credit card launch किया जो ईंधन और अन्य लाभ प्रदान करता है। तो किसने? बीपीसीएल। बीपीसीएल और एसबीआई कार्ड ने सह branded contactless credit card launch किया है जो ईंधन और अन्य लाभ प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है NPCI has partnered with which bank to launch RuPay on the go contactless payment solutions. तो एनपीसीआई ने RuPay on the go contactless यानी कि संपर्क रहित भुगतान समाधान लॉन्च करने के लिए किस बैंक के साथ भागीदारी की है? तो वो की है यस बैंक के साथ। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Yes bank. नेक्स्ट क्वेश्चन है which company has recently acquired 100% stake in digital lending startup CreditMate. तो हाल ही में किस कंपनी ने डिजिटल लेंडिंग स्टार्टअप क्रेडिटमेट में 100% हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है? तो वो किया है पेटीएम। क्या सही आंसर इसका हो जाएगा? Paytm is the right answer of this question. अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है लोन एंड प्रोजेक्ट्स। तो लोन एंड प्रोजेक्ट्स में हम हमारे लास्ट सिक्स मंथ के जितने भी लोन के क्वेश्चन बनते हैं वो सारे कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है International Monetary Fund IMF has approved how much emergency support for Ukraine. तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने यूक्रेन के लिए कितनी आपातकालीन सहायता को मंजूरी दी है? तो वो दी है 1.4 billion dollar is the right answer. IMF has approved 1.4 billion dollar in emergency support for Ukraine to finance the expenditure and shore up the balance of payments. Ukraine has turned for to financing from allies and international institutions to support its economy after the Russian invasion began on February 24. यानी कि आईएमएफ ने यूक्रेन के लिए वेब के वित्त पोषण और भुगतान संतुलन बढ़ाने के लिए आपातकालीन सहायता में 1.4 बिलियन डॉलर को मंजूरी दी है। 24 फरवरी को रूसी आक्रमण शुरू होने के बाद यूक्रेन ने अपनी अर्थव्यवस्था का समर्थन करने के लिए सहयोगियों और अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों से वित्त पोषण की ओर रुख किया है। बात कर लेते हैं यहाँ पे हम आईएमएफ की, तो फर्स्ट डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर है आईएमएफ की गीता गोपीनाथ, हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएस और एमडी है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा और चीफ इकोनॉमिस्ट, ये जो पहले गीता गोपीनाथ थी चीफ इकोनॉमिस्ट इसकी आईएमएफ की, अब कौन बन गए हैं? पायरियर ओलिवियर गुरिंचस। नेक्स्ट पे चलेंगे हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, How much amount has been extended by the Exim Bank as line of credit to Sri Lanka? तो एग्जिम बैंक द्वारा श्रीलंका को लाइन ऑफ क्रेडिट के रूप में कितनी राशि प्रदान की गई है? वो की गई है 500 मिलियन डॉलर। तो एग्जिम बैंक, एग्जिम बैंक का फुल फॉर्म क्या हो जाता है? Export import bank of India on behalf of the government of India extended a line of credit of 500 million dollar to the government of Socialist Republic of Sri Lanka for financing to purchase of petroleum products. यानी कि भारत सरकार की ओर से एग्जिम बैंक ने पेट्रोलियम उत्पादों की खरीद के वित्त पोषण के लिए श्रीलंका के समाजवादी गणराज्य की सरकार को 500 मिलियन डॉलर की ऋण सहायता प्रदान की है। एग्जिम बैंक की बात करें तो export import bank of India इसका फुल फॉर्म है, फाउंडेड इन 1982, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई महाराष्ट्र में। नेक्स्ट पे हम चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, How much amount was granted by the Asian Development Bank to the Government of India through sovereign loan in 2021? Asian Development Bank द्वारा भारत सरकार को 2021 में सॉवरेन लोन के माध्यम से कितनी राशि प्रदान की गई? तो की गई है वो 4.6 billion dollar. As per the data official released by ADB, it provided a record of 4.6 billion dollar in the sovereign lending to India in 2021. This include 1.1 billion USD towards corona virus disease COVID and pandemic response. तो एडीबी द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार इसने 2021 में भारत को सॉवरेन उधार में रिकॉर्ड 4.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर प्रदान किए हैं, जो कोरोना वायरस रोग महामारी प्रतिक्रिया के लिए 1.8 बिलियन अमेरिकी डॉलर शामिल थे। एडीबी की हम बात करें तो एडीबी का हेडक्वार्टर है मॉडलिंग फिलीपींस में, प्रेसिडेंट है मासुगु ओस्कावा, मेंबर कंट्री है 68 और founded in 19th of December 1966। Other important point इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में दिए गए हैं, आपने इनको जरूर पढ़ना है, वीडियो को पॉज करके या PDF डाउनलोड करके जो भी लैंग्वेज आपको सुटेबल है उस लैंग्वेज में। अब चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, The IBRD arm of the World Bank has recently approved a loan worth 115 million dollar for the state governments of Karnataka and Odisha for the implementation of which project. तो विश्व बैंक की आईबीआरडी शाखा ने हाल ही में किस परियोजना के कार्यान्वयन के लिए कर्नाटक और ओडिशा की राज्य सरकारों के लिए 115 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Reward. Reward is the right answer of this question. तो रिवॉर्ड का फुल फॉर्म क्या हो जाता है? Rejuvenating watersheds for agriculture resilience through innovative development is the full form of reward. आप इसको देख सकते हैं, हाईलाइटेड है आपके कंटेंट में। नेक्स्ट पे हम चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है India has paid dash in UN regular budget assessment for the year 2022। तो भारत ने वर्ष 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र के नियमित बजट आकलन में डैश का भुगतान किया है, तो वो किया है 29.9 यूएसडी, 29.9 मिलियन यूएसडी का। तो भारत ने वर्ष 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र नियमित बजट आकलन में 29.9 मिलियन अमेरिकी डॉलर का भुगतान किया है और 21 जनवरी 2022 तक 24 देशों ने अपने नियमित बजट आकलन का पूरा भुगतान कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how much loan has been approved by the ADB to help the government of India improve the quality of the country school education. तो भारत सरकार को देश की स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करने में मदद करने के लिए एडीबी द्वारा कितना ऋण स्वीकृत किया गया है? तो 500 million dollar is the right answer of this question. तो एडीबी ने देश की स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाने और शिक्षा और छात्रों की शिक्षा पर कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभाव को कम करने में मदद करने के लिए भारत सरकार को 500 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। नेक्स्ट है हमारा Asian Development Bank has approved how much policy based loans to improve urban services in India. तो एडीबी ने भारत में शहरी सेवाओं में सुधार के लिए कितने नीति आधारित ऋण को मंजूरी दी है? तो वो दी है 350 मिलियन डॉलर। कितना? 350 million dollar is the right answer of this question. तो ADB has approved 2653.05 crore approx 350 million USD policy based loans to improve urban services in India. यानी कि भारत में शहरी सेवाओं में सुधार के लिए दिया है एडीबी ने ये ऋण। चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which organisation has approved 112 million dollar loan to strengthen skill edu-, skills education and training through the establishment of the Assam Skill University ASU। यानी कि किस संगठन ने असम कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना के माध्यम से कौशल शिक्षा और प्रशिक्षण को मजबूत करने के लिए 112 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो वो दी है एडीबी ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने आसाम कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना के माध्यम से कौशल शिक्षा और प्रशिक्षण को मजबूत करने के लिए 112 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। नेक्स्ट है हमारा Government of India has signed 442.6 euro million loan with which bank for 40.35 kilometre Surat metro rail project in Gujarat. तो भारत सरकार ने गुजरात में 40.35 किलोमीटर की सूरत मेट्रो रेल परियोजना के लिए किस बैंक के साथ चार सौ बयालीस दशमलव टू सिक्स यूरो मिलियन ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो किए हैं K F W bank. Option C is the right answer, K F W bank. Next question है हमारा, which bank has signed a co lending agreement with U G R O Capital to provide I N R 1000 crore formal credit to under underserved MSME to affordable rates? यानी कि किस बैंक ने कम सेवा वाले एमएसएमई को सस्ती दरों पर 1000 करोड़ रुपए का औपचारिक ऋण प्रदान करने के लिए you grow capital के साथ सह उधार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो किए हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। इसका सही आंसर हो जाएगा Central Bank of India, founded in 21 of December 1911, headquarter Mumbai Maharashtra, MD CEO है मातम वेंकटा राव। नेक्स्ट पे हम चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, According to the latest World Bank remittance prices worldwide database report by the World Bank, which country became the world's largest recipient of remittance by receiving 87 billion USD in 2021? यानी कि विश्व बैंक की नवीनतम विश्व बैंक की प्रेषण मूल्य विश्वव्यापी डेटाबेस रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश 2021 में 87 बिलियन अमेरिकी डॉलर प्राप्त करके प्रेषण का दुनिया का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता बन गया है? तो वो बन गया है हमारा देश भारत। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इंडिया। तो विश्व बैंक की नवीनतम विश्व बैंक के प्रेषण मूल्य विश्वव्यापी डेटाबेस यानी कि World Bank remittance price world wide database के अनुसार भारत 2021 में 87 बिलियन अमेरिकी डॉलर प्राप्त करके प्रेषण का दुनिया का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता बन गया है। According to the latest report by the World Bank titled World Bank Remittance Prices Worldwide Database, India became the world's largest recipient of remittance by receiving 87 billion USD in 2021. Next पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which financial body has approved 1.5 billion dollar loans to India for procuring safe and effective COVID vaccine? तो किस वित्तीय निकाय ने सुरक्षित और प्रभावी कोविड वैक्सीन की खरीद के लिए भारत को 1.5 बिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो राइट आंसर हो जाएगा ADB, Asian Development Bank is the right answer of this question.
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which state government signed an MOU with the World Bank for a rupees 770 crore loans to promote river transportation. किस राज्य सरकार ने नदी परिवहन को बढ़ावा देने के लिए 770 करोड़ रुपए के ऋण के लिए विश्व बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Assam. Assam is the right answer of this question. तो असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा कि अंतर्देशीय जल परिवहन विभाग ने राज्य में नदी परिवहन में सुधार के लिए 770 करोड़ रुपए के ऋण के लिए विश्व बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट है, ADB has approved how many million loan for India NICDP। तो एडीबी ने भारत के एनआईसीडीपी के लिए कितने मिलियन के ऋण को मंजूरी दी है? तो वो दी है 250 मिलियन। क्या सही आंसर हो जाएगा? 250 million is the right answer. तो एडीबी ने भारत के national industrial corridor development programme का समर्थन करने के लिए 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। नेक्स्ट पे चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ADB has recently enhanced the climate financing goals 2090-2030 for developing member countries. What is the new goal? Asia Vikas bank ने हाल ही में विकासशील सदस्य देशों के लिए जलवायु वित्त पोषण लक्ष्यों 2019-2030 को बढ़ाया है। नया लक्ष्य क्या है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? 100 billion dollar is the right answer of this question. तो एडीबी ने विकासशील सदस्य देशों के लिए अपने जलवायु वित्त पोषण लक्ष्यों को 2019 से 2030 में 20 अरब डॉलर से बढ़ाकर 100 अरब डॉलर करने की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India has recently agreed to provide 200 million USD line of credit support for development projects of which of the following country. तो भारत ने हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश की विकास परियोजनाओं के लिए 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर की ऋण सहायता प्रदान करने की सहमति व्यक्त की है? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा किर्गिस्तान। भारत ने किर्गिस्तान के लिए 200 मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट की घोषणा की और मध्य एशियाई राज्य में सामुदायिक विकास के लिए छो-, छोटी लेकिन उच्च प्रभाव वाली परियोजनाओं को पूरा करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Index, रैंक्स एंड Reports. तो Index, रैंक्स एंड Reports में हम last 6 मंथ के जो हमारे क्वेश्चन बनते हैं वो सारे ही कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, Which bank has won national award for outstanding performance for financial year 2021 in Recognition of its best performance in self help group bank linkage, यानी कि स्वयं सहायता समूह बैंक लिंकेज में अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन की मान्यता में किस बैंक ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है? तो वो जीता है Jammu and Kashmir bank. Right answer क्या हो जाएगा? Option D, Jammu and Kashmir bank. Next हमारा क्वेश्चन है, which of the following bank has adjudged as the Asian bank of the year 2021 and India bond house at the IFR Asia awards 2021। तो निम्नलिखित में से किस बैंक को IFR Asia awards 2021 में Asian bank of the year 2021 और इंडिया बॉन्ड्स हाउस के रूप में चुना गया है? तो वो चुना गया है एक्सिस बैंक को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Axis bank is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, what is the global rank of the LIC in the brand finance most valuable insurance brand in 2022? तो 2022 में ब्रांड फाइनेंस के सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड में LIC की वैश्विक रैंक क्या है? तो LIC की इसमें वैश्विक रैंक है टेंथ, दसवीं रैंक है इसमें LIC की। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Which bank has been awarded the Digital Transformation Award DX 2021 Awards by CII? यानी कि CII द्वारा किस बैंक को digital transformation award DX 2021 award से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Karnataka bank is the right answer of this question. Next है, dash has bagged the ICAI award for excellence in financing reporting for the year 2021 in public sector entities category. Dash ने सार्वजनिक क्षेत्र की संस्थाओं की श्रेणी में वर्ष 2020-21 के लिए वित्तीय रिपोर्टिंग में उत्कृष्टता के लिए ICAI पुरस्कार प्राप्त किया है। तो वो किया है रेलटेल ने। किसने किया है? रेलटेल इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which country will become the first country to adopt India's UPI platform? तो कौन सा देश भारत के यूपीआई प्लेटफॉर्म को अपनाने वाला पहला देश बन जाएगा? तो वो है नेपाल। कौन सा देश बन जाएगा? Nepal. Nepal will be the first country to adopt India's UPI system, will play a pivotal role in transforming the digital economy of the neighboring country, the National Payment Corporation of India. Next है हमारा, which bank has won the UiPath Automation Excellence Awards 2021 for Best Automation under Crisis for Business Continuity? यानी कि किस बैंक ने क्राइसिस फॉर बिजनेस कंटिन्यूटी के तहत बेस्ट ऑटोमेशन के लिए UiPath Automation Excellence Awards 2021 जीता है? तो वो जीता है साउथ इंडियन बैंक ने। किसने जीता है? साउथ इंडियन बैंक इसका सही आंसर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which of the following is India's first crypto index that launched by Crypto Wire? तो क्रिप्टो वायर द्वारा लॉन्च किया गया भारत का पहलो, पहला क्रिप्टो Index निम्नलिखित में से कौन सा है? तो कौन सा है? वो है IC one five. Option A is the right answer.
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which bank has been named as the best private bank in India at the Global Private Banking Awards 2021? तो ग्लोबल प्राइवेट Banking अवार्ड्स 2021 में भारत के किस बैंक को सर्वश्रेष्ठ निजी बैंक के रूप में नामित किया गया है? तो वो किया गया है एचडीएफसी बैंक को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? HDFC bank is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, which payment bank become the largest and fastest growing UPI beneficiary bank in India? तो कौन सा पेमेंट्स बैंक भारत में सबसे बड़ा और सबसे तेजी से बढ़ने वाला यूपीआई लाभार्थी बैंक बन गया है? तो वो है पेटीएम पेमेंट्स बैंक। कौन सा है? Paytm payments bank. Next question है, which bank along with CRM Next Solutions has won the IBS, IBS Intelligence Global Fintech Innovation Awards 2021? तो CRM Next Solutions के साथ किस बैंक ने IBS Intelligence Global Fintech Innovation Awards 2021 जीता है? तो वो जीता है एक्सिस बैंक ने। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Axis bank is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, Reserve Bank of India digital payment index rose by dash to 304.06 in September 2021 against 217.74 in the year ago month. यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक का डिजिटल भुगतान सूचकांक एक साल पहले के महीने में 217.74 के मुकाबले सितंबर 2021 में डैश बढ़कर 304.06 हो गया है। तो कितना? 39.64 बढ़कर हो गया है, 30.06, 304.06। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Which bank has launched India's first credit card made from recycled PVC plastic? तो किस बैंक ने पुनर्नवीनीकरण पीवीसी प्लास्टिक से बना भारत का पहला क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो वो किया है एचएसबीसी बैंक ने। HSBC bank is the right answer of this question. Next पे हम चलेंगे, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, India first payment has cross milestone on deploying 10,000 white label ATMs which was called as India's ATMs India First Payments Limited founded dash. तो इंडिया फर्स्ट पेमेंट्स ने 10,000 व्हाइट लेबल एटीएम को तैनात करके एक मील का पत्थर पार कर लिया है, जिसने इंडिया फर्स्ट एटीएम्स कहा जाता है। इंडिया फर्स्ट पेमेंट्स लिमिटेड ने डैश की स्थापना की है, तो वो की है 2006 में इसकी स्थापना की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which bank has won two awards at ET BFSI Excellence Awards 2021? यानी कि ET BFSI Excellence Award 2021 में किस बैंक ने दो पुरस्कार जीते हैं? वो जीते हैं डीबीएस बैंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which bank along with Vienna Network has won the most effective bank fintech partnership awards at its IBSI Global Fintech Innovation Awards 2021? तो वायना नेटवर्क के साथ किस बैंक ने IBSI Global Fintech Innovation Awards 2021 में सबसे प्रभावी बैंक फिनटेक partnership का पुरस्कार जीता है? तो वो जीता है फेडरल बैंक ने। किस बैंक ने जीता है? फेडरल बैंक ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which bank has got the SGM awards for best digital financial services?
under the regional rural bank category? तो किस बैंक को क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक श्रेणी के तहत सर्वश्रेष्ठ डिजिटल वित्तीय सेवाओं के लिए एसोचैम पुरस्कार मिला है? तो मिला है कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक को। किस बैंक को मिला है? कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक। इसका हेडक्वार्टर है धारवाड़ कर्नाटक में। चेयरमैन है P Gopal Krishnan, founded in 2005। Next question है, Which bank has topped the 2021 list of globally systematic banks released by the Financial Stability Boards? यानी कि वित्तीय स्थिरता बोर्ड द्वारा जारी विश्व स्तर पर प्रणालीगत बैंकों की 2021 की सूची में कौन सा बैंक शीर्ष पर है? तो वह है जेपी मॉर्गन चेस। कौन सा है? JP Morgan Chase. Next question है, which of the following company has launched world's first merchant share holding program for its merchant partner? तो निम्नलिखित में से किस कंपनी ने अपने मर्चेंट पार्टनर्स के लिए दुनिया का पहला merchant share holding programme launch किया है? तो वो किया है भारत पे ने। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? भारत पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Karnataka Vikas Gramin Bank has bagged two national awards recently, who is the sponsor bank of Karnataka Vikas Gramin Bank KVGB? तो कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक को हाल ही में दो राष्ट्रीय पुरस्कार मिले हैं। Bank of Karnataka Vikas Gramin bank KVGB प्रायोजक कौन है ये पूछा गया है, तो वो है केनरा बैंक। कौन सा बैंक है? वो है केनरा बैंक। राइट आंसर हो जाएगा केनरा बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash has received the most votes among listed companies in India, leading to the bank being awarded the overall most outstanding company in India. यानी कि डैश को भारत में सूचीबद्ध कंपनियों में सबसे अधिक वोट मिले हैं, जिसके कारण बैंक को भारत में समग्र रूप से सबसे उत्कृष्ट कंपनी से सम्मानित किया गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? HDFC bank is the right answer of this question. अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Appointments in Financial institution. तो Appointments के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, Financial institution में जो Appointments हुए हैं last 6 मंथ के। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, who has been appointed as the brand ambassador of Bharti AXA Life Insurance? यानी कि भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वो किया गया है विद्या बालन। राइट आंसर क्या हो जाएगा? विद्या बालन ने भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता अभिनेत्री विद्या बालन को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। वह ब्रांड एम्बेसडर के रूप में भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के hashtag do the smart thing champion को बढ़ावा देने में मदद करेंगी। Bharti AXA life insurance founded in 2006, MDCO है पराग राजा और इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है भारती एंटरप्राइजेस। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Central has nominated who among the following as the director of the Central Board of Reserve Bank of India? तो केंद्र ने निम्नलिखित में से किसे भारतीय रिजर्व बैंक के केंद्रीय बोर्ड के निदेशक के रूप में नामित किया है? तो वो किया है संजय मल्होत्रा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Sanjay Malhotra is the right answer.
नेक्स्ट है name the MD and CEO of the IDBI bank whose reappointed to the post has been approved by RBI. तो आईडीबीआई बैंक के एमडी और सीईओ का नाम बताइए जिनकी पद पर पुनर्नियुक्ति को RBI ने मंजूरी दी है, वो है राकेश शर्मा। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राकेश शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as the deputy managing director of State Bank of India. तो भारतीय स्टेट बैंक के उप प्रबंधक डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वो किया गया है नितिन चुग। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Nitin Chugh is the right answer. Next है name the IAS officer who has been appointed as the new chairperson of National Financial Reporting Authority NFRA। उस आईएएस अधिकारी का नाम बताइए जिसे राष्ट्रीय वित्तीय रिपोर्टिंग प्राधिकरण का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। उनका नाम है अजय भूषण पांडे। कौन है? अजय भूषण पांडे। नेक्स्ट है who has been appointed as the new chairman of IRDAI in 2022। 2022 में आईआरडीएआई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो किया गया है देवाशीष पांडा को। किसको किया गया है? देवाशीष पांडा को। नेक्स्ट हमारा है Pralay Mandal has been appointed as the interim MD and CEO of which bank. तो प्रलय मंडल को किस बैंक का अंतरिम एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? तो उनको सीएसबी बैंक का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है recently who joined the International Strategic Advisory Board of Data and Analytics firm Dun and Bradstreet. यानी कि हाल ही में कौन डेटा और analytics firm Dun and Bradstreet के अंतर्राष्ट्रीय रणनीतिक सलाहकार बोर्ड में शामिल हुए हैं? तो वो है रजनीश कुमार। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Rajnish Kumar is the right answer. Next है हमारा who has been appointed as the new chairman of SEBI. तो सेबी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो किसको किया गया है? माधवी पुरी बुच। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Madhabi Puri Buch is the right answer. Next है who has been appointed as the new chief economic adviser to the government of India. Bharat सरकार के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। आंसर इसमें ऑलरेडी रेड हो गया है तो ठीक है, कोई बात नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा V Anantha Nageswaran is the right answer of this question. Next है who has been appointed as the new chairman of Insolvency and Bankruptcy Board of India IBBI. तो भारतीय दिवाला और दिवालियापन बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किया गया है रवि मित्तल को। Option D Ravi Mittal is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है who has been appointed as the president of Institute of Chartered Accountants of India for the year 2022-23। वर्ष 2022-23 के लिए the Institute of Chartered Accountants of India के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देवाशीष मित्रा इसका सही आंसर हो जाएगा। Option C, sorry option D Debashish Mitra is the right answer. Next हमारा question who has been named as a Business Standard Banker of the year 2021, यानी कि वर्ष 2020-21 के बिजनेस स्टैंडर्ड बैंकर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Sandeep Bakshi is the right answer, option A.
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, in 2017 SEBI has formed a committee on corporate governance which recommended separating the roles of chairperson and MD CEO of listed entities. Who was the head of this committee? 2017 में सेबी ने कॉर्पोरेट गवर्नेंस पर एक समिति का गठन किया था जिसने सूचीबद्ध संस्थाओं के अध्यक्ष और एमडी सीईओ की भूमिकाओं को अलग करने की सिफारिश की थी। इस समिति के प्रमुख कौन है? तो वो है उदय कोटक। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Option D Uday Kotak is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, who has been appointed as MD and CEO of Jammu and Kashmir bank? तो जम्मू एंड कश्मीर बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वो है बलदेव प्रकाश। और कौन है? Baldev Prakash is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, Itra Davis has been appointed as MD and CEO of which bank? तो इत्रा डेविस को किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो उनको Ujjivan small finance bank. Right answer क्या हो जाएगा? उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के फाउंडर कौन है? समित घोष। हेडक्वार्टर है बेंगलुरु and founded in first of February 2017। Next हमारा क्वेश्चन है, who has been appointed as the head of the RBI department for fintech? तो फिनटेक के लिए RBI के विभाग के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अजय कुमार चौधरी को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Ajay Kumar Chaudhary is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, the board of directors of Ujjivan small finance bank appointed dash as the MD and CEO of the bank. तो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के निदेशक मंडल ने डैश को बैंक का एमडी सीईओ नियुक्त किया है, तो वो किया है इतिरा डेविश को। राइट आंसर क्या है? उत्तरा डेविश। <clears throat> नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है, the Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry यानी कि FICCI announce that dash will be appointed as its president. तो Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry ने घोषणा की कि डैश को उसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, तो वो किया गया है संजीव मेहता को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Sanjeev Mehta is the right answer. FICCI founded in 1927, headquarter New Delhi, president है हर्षवर्धन नियोतिया और फिक्की के सेक्रेटरी जनरल कौन है? अरुण चावला। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following has been appointed as the MD of RBL Bank? तो निम्नलिखित में से किसे आरबीएल बैंक का नया एमडी नियुक्त किया गया है? तो वो राजीव आहूजा को आरबीएल बैंक का नया एमडी नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, government has appointed veteran banker K V Kamath as chairperson of dash. तो सरकार ने अनुभवी बैंकर के वी कामत को डैश का अध्यक्ष नियुक्त किया है, तो उनको N A B F I D का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, RBI has approved the appointment of Baldev Prakash as MD and CEO of which bank? तो उनको जम्मू एंड कश्मीर बैंक का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जम्मू एंड कश्मीर, जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में डिस्कस किया था।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है Shaktikanta Das is the dash governor of RBI. जैसा मैं आपको हर क्वेश्चन में बताती हूँ कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के शक्तिकांत दास 25वें गवर्नर हैं। कौन से हैं? 25वें गवर्नर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है Who among the following has replaced Jes Staley as the CEO of Barclays Bank? तो निम्नलिखित में से किसने बार्कलेज बैंक के सीईओ के रूप में जेस स्टेली की जगह ली है? तो वो है सी एस वेंकट कृष्णन। कौन है? C S Venkat Krishnan. Option D is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है Who has been appointed as the new chairman of the Karnataka Bank? तो कर्नाटका बैंक लिमिटेड के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? प्रदीप कुमार पांजा। प्रदीप कुमार पांजा को कर्नाटका बैंक का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है name the newly appointed chairman of Indian Bank Association IBA for 21-22। तो 2021-22 के लिए आईबीए के नवनियुक्त अध्यक्ष का नाम क्या है? तो वो है ए के गोयल। कौन है? ए के गोयल इसका सही आंसर है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है who has been appointed as the new chairman of the fintech startup Bharat Pay? Fintech startup Bharat Pay के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसको किया गया है? वो है रजनीश कुमार। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Rajnish Kumar is the right answer of this question. Next, next हमारा क्वेश्चन है who has been appointed as the new MD and CEO of rating agency CRISIL? तो रेटिंग एजेंसी क्रिसिल के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अमीश मेहता। अमीश मेहता को रेटिंग एजेंसी क्रिसिल के नए एमडी सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट हमारा है BC Patnaik has taken charge as the MD of dash. तो बीसी पटनायक ने डैश के एमडी के रूप में कार्यभार संभाला है। तो उन्होंने life insurance corporation of India LIC के एमडी के रूप में कार्यभार संभाला है। किसने? बीसी पटनायक ने। एलआईसी का हेडक्वार्टर है मुंबई। फाउंडेड फर्स्ट सितंबर 1956, चेयरमैन है एम आर कुमार। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है GDP एस्टिमेशन। हम इसमें जीडीपी के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। जो जितने भी जीडीपी प्रेडिक्शंस के क्वेश्चन हैं वो हम डिस्कस करेंगे। और याद रखिएगा जीडीपी प्रेडिक्शंस के जो क्वेश्चन हैं वो टाइम टाइम पे ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा चेंज होते रहते हैं। तो जब भी आप एग्जाम देने जाएं हमारा करंट का जो वीडियो है वो देख के जरूर जाएं, क्योंकि करंट जो करंट के जितनी भी जीडीपी प्रेडिक्शन है उसी से क्वेश्चन बनते हैं, प्रीवियस जो है वो चेंज होते रहते हैं। तो चलते हैं हमारे क्वेश्चन पे। हमारा पहला क्वेश्चन है What is the projected GDP growth rate of India in the fiscal year 22-23 as per Fitch rating? Fitch rating के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में भारत की अनुमानित जीडीपी विकास दर क्या है? तो वो है 8.5%। राइट आंसर है ऑप्शन सी 8.5%। नेक्स्ट है in the latest SBI EcoRep report what is the projected GDP growth rate of India in financial year 22? तो नवीनतम एसबीआई इकोरैप रिपोर्ट में फाइनेंशियल ईयर 2022 में भारत की अनुमानित जीडीपी विकास दर क्या है? तो वो है 9.5%।
नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है United Nation World Economic Situation and Prospects 2022 reports projects India GDP at dash in financial year 22। तो संयुक्त राष्ट्र विश्व आर्थिक स्थिति और संभावनाएं 2022 रिपोर्ट में फाइनेंशियल ईयर 2022 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद को डैश पर प्रोजेक्ट किया गया है, तो वह है 6.5 is the right answer of this question. और इसमें मैंने आपको ग्लोबली परसेंटेज वाइज दिया है, ये भी दिया है, आप इसको देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट पे चलते हैं। As per the latest GDP predictions by Indra, what is the estimated GDP growth rate for Indian economy in financial year 22-23? तो इंदिरा द्वारा नवीनतम जीडीपी भविष्यवाणी के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए अनुमानित जीडीपी विकास दर क्या है? तो वो है 7.6% is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, As per NSO first advance estimate, what is the estimated GDP growth rate of India in the fiscal 21-22? यानी कि एनएसओ के लिए पहले अग्रिम अनुमान के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में भारत के अनुमानित जीडीपी विकास दर क्या है? तो वो है 9.2%। कितनी है? 9.2%। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what is the estimated GDP growth rate of the of India in financial year 22 as per the latest projection of UBI security? तो यूबीआई सिक्योरिटीज के नवीनतम प्रक्षेपण के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2022 में भारत की अनुमानित जीडीपी विकास दर क्या है? तो वो है 9.1%। कितनी है? 9.1%। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, as per the World Bank what is the projected growth rate of India economy in current fiscal financial year 2022? तो विश्व बैंक के अनुसार चालू वित्त वर्ष फाइनेंशियल ईयर 2022 में भारतीय अर्थव्यवस्था की अनुमानित विकास दर क्या है? तो वह है 8.3%। कितनी है? 8.3%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indra lower India GDP growth forecast by 10 basis points to dash in financial year 22। तो इंदिरा ने वित्त वर्ष 2012 में भारत के सकल घरेलू उत्पाद के विकास के अनुमान को 10 आधार अंकों से घटाकर डैश कर दिया। कितना कर दिया है? 9.3% कर दिया है। नेक्स्ट है, according to National Statistical Office यानी कि NSO for the financial year 2021 India economy has contracted by dash in 2021, यानी कि वित्त वर्ष 2020-21 के लिए राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था ने 2020-21 में डैश अनुबंधित किया है, तो 6.6% अनुबंधित किया है। अब हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the economic survey 2021-22 has projected a growth rate of dash percent for the next financial year ending March 2023। आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 ने 2023 को समाप्त होने वाले अगले वित्तीय वर्ष के लिए डैश परसेंट की वृद्धि दर का अनुमान लगाया है। तो कितना है? 8 to 8.5%। Option B is the right answer. सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? Option B.
इसके, इसके रिगार्डिंग मैंने आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही कंटेंट प्रोवाइड कराया है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। ये हमने अपने लास्ट 6 मंथ यानी कि अक्टूबर से मार्च तक के हमारे लास्ट 6 मंथ के banking and financial awareness के जितने भी क्वेश्चन बनते थे उनको हमने टॉपिक वाइज कवर किया है और को बायलिंगुअल जो मैंने आपको क्वेश्चन दिए हैं, ऑप्शन दिए हैं और आपको कंटेंट जो भी है बायलिंगुअल प्रोवाइड कराया है। जिसको जो भी लैंग्वेज सुटेबल है वो उसमें इजीली उसको पढ़ सकता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको अदर इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम पे मिल पाएँ। आप लोग हमसे डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ सकते हैं, Instagram, Facebook, Telegram, Twitter, Gmail, WhatsApp का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको अदर इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.